So hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? I hope each and every one of you is doing absolutely great. My name is doctor Vipin Kumar Sharma. आप मुझे देख रहे हैं Competition Wallah नाम के इस अमेजिंग से चैनल पे, और आज हम पढ़ने वाले हैं सबसे lengthiest chapter of 11th and 12th class biology, molecular basis of inheritance. And this is a very tough task to make a mind map of this chapter, but still I try my level best कि मैं इस पूरे के पूरे चैप्टर को आने वाली 4 से 5 हैंड रिटन शीट्स के अंदर कंसोलिडेट कर दूं और उसके बाद मैं आपको पूरी की पूरी एनसीईआरटी पढ़ा दूं, जिससे आपका एक भी वाइटल पॉइंट ना छूटे। आप इस माइंड मैप को बखूबी एंजॉय करें, सारे के सारे स्ट्रक्चर्स को अच्छे से बनाना सीखें, कंसेप्ट्स को बढ़िया तरीके से समझें और उन्हें अपने एग्जामिनेशन में इंप्लीमेंट भी करके आ सके। तो हम स्टार्ट करते हैं with the name itself, molecular basis of inheritance. यानी inheritance जो प्रोसेस है उसका बेसिस क्या है, वो किस चीज पर टिका हुआ है, that we need to understand. और उस बेसिस का भी हमको क्या पढ़ना है, मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर पढ़ना है। तो सबसे पहली चीज जो हमारे दिमाग में आनी चाहिए वो ये है कि सर inheritance आखिर होती क्या है। inheritance का मतलब है कि जब कैरेक्टर्स एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन के अंदर पास ऑन करें, यानी inheritance क्या है, it is the transfer of characters from parents, that is first generation हम लोग बोल लेते हैं, to offspring, that is F2 generation हम लोग बोल लेते हैं। और इसके बाद इसी तरीके से और कैरेक्टर्स F2 से F3 में, देन F4 में जाते रहेंगे एंड सो ऑन, राइट। तो ये जो inheritance हो रही है, ये जो कैरेक्टर्स आपके ट्रांसफर हो रहे हैं एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, ये ट्रांसफर किस फॉर्म में, ये कैरेक्टर्स किस फॉर्म में ट्रांसफर हो रहे हैं, ये हमें जानना है। तो ये जाते हैं एज डीएनए, राइट। जीन्स जो हैं वो आपके अलग-अलग कैरेक्टर्स को लेके जाते हैं from one generation to the next one. आपको पता है कि जब दो ऑर्गेनिजम्स की मीटिंग होती है, फॉर एग्जांपल समझ लीजिए एक मेल है एक फीमेल है, जब इनके गैमेट्स पास-पास आ रहे हैं तो ये मिलकर के एक जाइगोट बना रहे हैं। And what happens at that point of time is कि समझ लीजिए मेल है आपका स्पर्म, तो इसके अंदर क्या है, हम लोग कहते हैं 23 क्रोमोसोम्स हैं, राइट। एंड सिमिलरली यहां पर क्या है आपका ओवम है, तो ओवम के अंदर भी क्या है 23 क्रोमोसोम्स हैं। तो इन 23, 23 क्रोमोसोम्स के अंदर कुछ इंफॉर्मेशन छुपी हुई है। एंड जब ये दोनों के दोनों गैमेट्स आपस में फ्यूज हो जाते हैं तब ये क्या बनाते हैं दोस्त, तब एक ये जाइगोट बनाते हैं। एंड जाइगोट आपका कैसा होता है, डिप्लॉइड होता है, यानी इसके अंदर 46 क्रोमोसोम्स होंगे। तो लेट्स से यहां पर जो क्रोमोसोम्स थे वो इस हालत में थे, this is chromosome 1, this is chromosome 2, this is chromosome 3, this is chromosome 4 and so on. और यहां पर जो क्रोमोसोम थे वो किस हालत में थे, this is chromosome number 1, two three four and so on. तो जब ये आपके यहां पर जाइगोट बना लेंगे तब इनकी हालत क्या होगी? इनकी हालत कुछ ऐसी होगी। ये जो क्रोमोसोम है ये यूजुअली पेयर में पाए जाते हैं, तो इनकी हालत कैसी होगी? अब यहां का जो एक क्रोमोसोम है और यहां का जो एक क्रोमोसोम है ये मिल करके पेयर बना लेंगे, ये मिल करके पेयर बना लेंगे, पेयर बना लेंगे एंड पेयर बना लेंगे। इस तरीके की हालत आपको देखने को मिलेगी। और इस क्रोमोसोम में जो भी आपके जीन्स थे, जो भी सीक्वेंसेस थे डीएनए के, वो भी आपके कहां चले जाएंगे? नेक्स्ट जनरेशन के अंदर बाय डिफॉल्ट चले जाएंगे। तो हमारा जो जेनेटिक मटेरियल होता है दैट इज डीएनए, जिसे हम डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड कहते हैं, उसका हमें यहां पर क्या समझना है? मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर भी समझना है। हमें यह भी देखना है कि वो आपका दिखाई कैसा देता है। तो इस चैप्टर के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो क्या है? सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि हमने ये कैसे पता लगाया कि DNA is the genetic material. पहले तो काफी बड़ी डिबेट थी दोस्त, काफी सारे साइंटिस्ट कहते थे कि प्रोटीन जेनेटिक मटेरियल है, काफी साइंटिस्ट कहते थे आरएनए जेनेटिक मटेरियल है, काफी साइंटिस्ट कहते थे डीएनए जेनेटिक मटेरियल है। उसमें से हमें यह कैसे पता लगा कि डीएनए जेनेटिक मटेरियल है? जब पता लग गया कि डीएनए जेनेटिक मटेरियल है तो उसके स्ट्रक्चर की बात होने लगी, तो उसका स्ट्रक्चर किसने बताया? डबल हेलिक्स डीएनए का मॉडल कैसा है? देन हम लोग आगे बढ़ेंगे और समझेंगे कि डीएनए अपने आप को रेप्लिकेट कैसे करता है, अपनी कॉपीज कैसे बनाता है, ट्रांसक्राइब कैसे करता है, आरएनए कैसे बनाता है, ट्रांसलेट कैसे करता है, यानी आरएनए आगे चल के प्रोटीन कैसे बनाता है। इस बीच में काफी सारे और छोटे मोटे टॉपिक आएंगे, फॉर एग्जांपल जेनेटिक कोड। उसके बीच में हम देखेंगे कि जब डीएनए से आरएनए बन रहा है, आरएनए से प्रोटीन बन रहा है, तो किस किस पोजीशन पर हम इस प्रोसेस को रेगुलेट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। वहां पर आता है आपका लैक ओपेरॉन का कंसेप्ट। फिर आप देखोगे दोस्त कि आपका ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट क्या है, आपका डीएनए जो इतना लंबा है, जो हर सेल के अंदर पाया जा रहा है, इसका सीक्वेंस आखिर क्या है। तो तेरह साल का एक मेगा प्रोजेक्ट चला जिसे ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट या एचजीपी बोलते हैं। तो हम जानेंगे कि एचजीपी के गोल्स क्या-क्या थे, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट क्यों स्टार्ट किया गया, क्या-क्या उसके मकसद थे और वो मकसद किस हद तक पूरे हुए। एंड देन हम लोग देखेंगे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। अगर मुझे आपका और मेरा डीएनए मैच करना है and I need to run a comparative analysis, तो मैं उसको किस तरीके से रन कर सकता हूं, मैं कैसे देख सकता हूं, मैं कैसे पता लगा सकता हूं कि आपका डीएनए और मेरा डीएनए कितना सिमिलर या कितना डिफरेंट है। इस प्रोसेस को हम लोग जानेंगे। एलेक जेफरी साहब द्वारा दिए गए डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के प्रोसेस को हम लोग समझेंगे। So let's start this chapter by understanding some most basic concepts, है ना। सबसे पहले हम क्या करेंगे, कुछ बहुत ही ज्यादा सिंपल चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। एक साइंटिस्ट थे, एक साइंटिस्ट है, इनका नाम क्या था, फ्रेडरिक मिस्चर। मिस्चर साहब ने पस सेल को देखा। पहले क्या रहता था, आप किसी का सैंपल ले लें, दैट वाज नॉट रिकमेंडेड। समझ लीजिए आपके सामने एक पेशेंट पड़ा हुआ है, आप अगर उसका ब्लड सैंपल निकालते हैं बिना उसके कंसेंट के, then it was not right, जो कि आज भी करेक्ट नहीं है। लेकिन अगर आप डिस्कार्डेड बैंडेज से कोई सैंपल निकाल रहे हैं तो उसमें तो कोई दिक्कत है नहीं, वो तो आपने डस्टबिन में ऑलरेडी फेंक दी थी। तो एक पेशेंट था जिनको पस हो रखा था, तो उन्होंने अपनी जो पस सेल वाली बैंडेज है उसको डस्टबिन में डाल दिया और वहां से फ्रेडरिक मिस्चर साहब ने वो जो पस सेल वाली बैंडेड है उसे उठाया और न्यूक्लियाई ऑफ पस सेल को नोटिस किया। और न्यूक्लियाई ऑफ प्लस पस सेल को नोटिस करने के बाद इन्होंने देखा कि इसके अंदर कुछ तो है इंपॉर्टेंट, और इसको इन्होंने नाम दिया न्यूक्लियोइड है, इसको इन्होंने नाम दिया न्यूक्लिन, सॉरी है ना, इसको इन्होंने नाम दिया न्यूक्लिन। तो इन्होंने क्या किया, सबसे पहले डीएनए की डिस्कवरी करी। इन्होंने बताया कि आपका न्यूक्लियस के अंदर कोई तो इंपॉर्टेंट चीज है, राइट, क्या है वो अभी नहीं बताया। इन्होंने बताया कोई तो इंपॉर्टेंट चीज है जिसे वो आइसोलेट नहीं कर पाए क्योंकि उस टाइम पर इतनी complex machinery was not available, इसलिए उसका आइसोलेशन नहीं हो पाया। लेकिन अगर आप देखेंगे एक और साइंटिस्ट के बारे में जिनका नाम था अल्टमान, तो अल्टमान साहब ने क्या किया, बाकायदा इस डीएनए को आइसोलेट किया और इन्होंने बताया कि ये जो डीएनए है या फिर ये जो न्यूक्लिक एसिड है इसके तीन कंपोनेंट होते हैं, that is your nitrogenous base plus आपका शुगर यहां पर होता है, प्लस यहां पर होता है फॉस्फोरिक एसिड। तो इन्होंने बोला ये जो फॉस्फोरिक एसिड है, जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है इट इज एसिडिक, तो ओवरऑल इन्होंने कहा कि ये जो न्यूक्लिन आपने नाम दिया है ये नाम थोड़ा सा गलत है, इसको क्या बोलना स्टार्ट करो, न्यूक्लिक एसिड बोलना स्टार्ट करो, राइट। तो डीएनए की डिस्कवरी का जो श्रेय है वो किसको जाता है, फ्रेडरिक मिशर साहब को। लेकिन न्यूक्लिक एसिड जो टर्म सबसे पहले दी गई थी वो किन द्वारा दी गई थी, अल्टमान साहब द्वारा दी गई थी। इन्होंने कहा कि भैया जो एसिडिक नेचर है वो आपका पाया जाता है डीएनए के अंदर। अब एक टास्क स्टार्ट हुआ जहां पर अलग-अलग साइंटिस्ट ने आकर यह प्रूव करना चालू कर दिया कि जेनेटिक मटेरियल क्या है, प्रोटीन है, डीएनए है या आरएनए है। तो यहां पर सबसे पहले हम जो देखते हैं आपका एक्सपेरिमेंट ये है आपका ग्रिफिथ साहब का ट्रांसफॉर्मेशन प्रिंसिपल पर बेस्ड एक्सपेरिमेंट। ग्रिफिथ साहब ने ये दिया था, फ्रेडरिक ग्रिफिथ साहब ने ये दिया था, 1928 के अंदर ये एक्सपेरिमेंट हुआ था। इन्होंने क्या किया, अब बहुत गौर से देखो, यहां पर इन्होंने रिसर्च करी एक बैक्टीरियम के ऊपर जिसका नाम था स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया। यानी ये जो है दोस्त बैक्टीरिया, इससे न्यूमोनिया हो जाता है। और यहां पर इन्होंने देखा कि स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया के दो स्ट्रेन थे, एक तो आपका एस स्ट्रेन, एस स्ट्रेन मतलब ये स्मूथ स्ट्रेन है क्योंकि इसके ऊपर क्या है आपका पॉलीसैकेराइड का कोट है। अगर इसके ऊपर पॉलीसैकेराइड का कोट है तो जिस भी ऑर्गेनिज्म के अंदर ये घुसेगा, क्योंकि इसने कोट पहना हुआ है तो ये ज्यादा प्रोटेक्टेड है, ये बीमारी कॉज कर पाएगा। क्योंकि अगर समझ लो ये बैक्टीरिया मेरे अंदर घुसा तो मेरा इम्यून सिस्टम अटैक करेगा इस बैक्टीरिया के ऊपर, इसने ऑलरेडी कोट पहना हुआ है तो इसके बचने के चांसेस ज्यादा हैं, ये मेरे को न्यूमोनिया देकर ही जाएगा। And that's why this particular strain is called as virulent strain कि भैया ये तो बीमारी देकर जाता ही जाता है। और इसके अलावा जो दूसरा स्ट्रेन था इसे हम कह रहे थे आर स्ट्रेन, यानी रफ स्ट्रेन, जो कि आपका थोड़ा रफ रफ सा था क्योंकि इसके ऊपर पॉलीसैकेराइड कोट नहीं था। अगर यहां पर कोट एब्सेंट है तो आप जाहिर सी बात है एक पॉइंट यहां पर मार्क कर सकते हो that it was non virulent, ये उतना वायरुलेंट नहीं था, ये बीमारी कॉज नहीं करता था, इसने कोट नहीं पहना तो हमारा इम्यून सिस्टम इसको मार देता था, इसकी धज्जियां उड़ा देता था। अब हमें क्या करना है, अब हमें यह देखना है कि ग्रिफिथ साहब ने चूहे के साथ क्या-क्या किया and what results did he got. इसने सबसे पहले क्या किया, ग्रिफिथ साहब ने चूहा लिया और चूहे में डाल दिया आर स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरियम। अब आर स्ट्रेन जो है वो तो आपका नॉन वायरुलेंट है, यानी आपका बीमारी कॉज नहीं करता। अगर ये बीमारी कॉज नहीं करता तो माइस जिंदा रहेगी, बिल्कुल रहेगी। क्या इसमें कोई नई बात हुई? बिल्कुल नई बात नहीं हुई, ये बात हमें पहले से पता थी। सिमिलरली अब देखो यहां पर इन्होंने क्या किया, एक माइस लिया और माइस में एस स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया को इंजेक्ट करा दिया। अगर एस स्ट्रेन डाला तो ये वायरुलेंट है, तो क्या माइस आपकी मर जानी चाहिए? बिल्कुल मर जानी चाहिए, मर गई, सेक्रीफाइस हो गई साइंस के लिए। अब ये बात भी बिल्कुल नई नहीं है, ये भी हमें पहले से पता था। अब ये जो एस स्ट्रेन का बैक्टीरिया है जो कि वायरुलेंट है, जो कि डिजीज कॉज कर रहा है, जो कि न्यूमोनिया कॉज कर रहा है माइस के अंदर, इसको अगर मैं हीट किल कर दूं, इनएक्टिवेट कर दूं, तो क्या ये बीमारी कॉज कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, है ना। तो अगर मैं माइस में एस स्ट्रेन बैक्टीरिया ऐड कर देता हूं, वो भी हीट किल्ड, तो क्या ये माइस को मार पाएगा? नहीं मार पाएगा। माइस अपनी जिंदा रहनी चाहिए तो वो जिंदा रही।
एंड सिमिलरली अगर समझ लो ये हीट किल्ड एस स्ट्रेन है, ये भी बैक्टीरिया, ये भी इसको माइस को नहीं मार पा रहा, और यहां पर देखो दोस्त जो आर स्ट्रेन है ये भी माइस को नहीं मार पा रहा। अगर इन दोनों को मैं मिक्स कर देता हूं, देखो माइस ली, अब मैंने क्या लिया, एस स्ट्रेन जो कि है आपका हीट किल्ड, ये भी माइस को नहीं मार पा रहा था, प्लस आर स्ट्रेन मैंने लिया, ये भी माइस को नहीं मार पा रहा था, दोनों के दोनों इनएक्टिवेटेड हैं। तो आंसर क्या होना चाहिए आपका, माइस यहां पर जिंदा बचनी चाहिए, बट यहां पर क्या हुआ, द माइस डाइड। अब ये एक ऐसी चीज है जो कि हमारी समझ से बाहर है। अब ये एक ऐसी चीज है जो हमारी समझ से बाहर है। बाकी तीनों चीजें तो हम लोग एनालाइज कर सकते थे और हमारी एनालिसिस के हिसाब से ही हमें रिजल्ट्स भी देखने को मिले। ये चीज भी हम लोग ने एनालाइज तो कर ली थी बट रिजल्ट हमारे हिसाब से नहीं आए। तो अब ग्रिफिथ साहब ने इसके बारे में क्या कहा, ग्रिफिथ साहब ने ऐसा कहा कि दोस्त ये जो आपका एस स्ट्रेन है ना, है ना, ये आपका बनना स्टार्ट हो गया है, क्योंकि यही मार सकता है सिर्फ माइस को। और ये एस स्ट्रेन बनना कहां से स्टार्ट हो गया है, आर स्ट्रेन जो है ये ट्रांसफॉर्म हो गया है इनटू एस स्ट्रेन। इन्होंने क्या बताया, जो आर स्ट्रेन जो जिंदा है ये ट्रांसफॉर्म हो गया है, इसके पास कुछ सिग्नल आ गया है जिससे इसने अपने चारों ओर पॉलीसैकेराइड कोट बनाना स्टार्ट कर दिया है। और जब आर स्ट्रेन अपने चारों ओर पॉलीसैकेराइड कोट बना लेगा तो ये एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी ऐसा कुछ है आर स्ट्रेन के पास जो आया और इसे एस स्ट्रेन में कन्वर्ट करने लगा। कहने का यह मतलब है जो आपका heat killed S strain bacteria है, इसका जो डीएनए है अगर वो आर में आ जाता है, अब एस स्ट्रेन जो बैक्टीरिया है इसके डीएनए में सिग्नल होगा पॉलीसैकेराइड कोट बनाने का, क्योंकि वो कोट बनाता है नेचुरली। तो अगर उसका एक जीन निकल करके भी आर स्ट्रेन में आ गया तो ये भी कोट बनाना स्टार्ट कर देगा। आर स्ट्रेन ट्रांसफॉर्म हो जाएगा एस स्ट्रेन के अंदर और आपका जो माइस है वो यहां पर क्या हो जाएगा, डेड हो जाएगा। अब इस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट से यह बिल्कुल साबित नहीं हुआ कि DNA is the genetic material, क्योंकि यहां पर कहीं पर डीएनए का नाम ही नहीं आया। तो कुछ और साइंटिस्ट आए जिन्होंने पता लगाने की कोशिश करी कि यार आखिर चक्कर क्या है, आखिर माजरा क्या है, क्या डीएनए जेनेटिक मटेरियल है या आपका आरएनए जेनेटिक मटेरियल है या क्या चक्कर है। तो तीन जो आपके साइंटिस्ट थे इनका नाम था एवरी, मैक्लियोड एंड मैकार्टी। और इन्होंने क्या देखा, इन्होंने कहा कि यार अगर ये समझ लो एक बैक्टीरिया है और ये एक बैक्टीरिया है और इनके बीच में कुछ मटेरियल का एक्सचेंज हो रहा है, इस एक्सचेंज को रोकने की कोशिश करते हैं और देखते हैं ट्रांसफॉर्मेशन पर क्या प्रभाव पड़ा। ट्रांसफॉर्मेशन इज अ प्रोसेस जहां पे बैक्टीरिया अपने आसपास पड़े हुए डीएनए को उठाने की कोशिश करता है। जैसे यहां पर ये जो आर स्ट्रेन था, इसने एस स्ट्रेन के डीएनए को उठा लिया होगा और ये एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो गया होगा, ये भी पॉलीसैकेराइड कोट बनाने लग गया होगा। अब यहां पर देखो क्या हुआ, ये बैक्टीरिया वन है, ये बैक्टीरिया टू है। यहां से समझ लो आपने आरएनए के ट्रांसपोर्ट को रोक दिया, ठीक है। यहां पर आपने क्या डाल दिया, आरएनए डाल दिया, यानी यहां का जो आरएनए है ये आरएनए से डाइजेस्ट हो गया, तो बाकी चीजें यहां पर पहुंच गई, समझ लो प्रोटीन पहुंच गया और डीएनए पहुंच गया। अगर डीएनए यहां पर पहुंच गया तो ये फिर भी ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। यहां पर क्या हुई, ट्रांसफॉर्मेशन फिर भी हुई, ट्रांसफॉर्मेशन फिर भी हुई। सिमिलरली अगर आप दूसरा केस देखोगे, यानी यहां पर आरएनए डाला जब आपने तो कोई फर्क नहीं पड़ा, ट्रांसफॉर्मेशन फिर भी हुई ही हुई। अब आप क्या करते हो भैया, अब आप यहां पर प्रोटीएज डालने की कोशिश करते हो। अब आप प्रोटीन को रोकने की कोशिश करते हो कि यहां का जो प्रोटीन था वो डाइजेस्ट हो जाए प्रोटीएज से, यहां पे सिर्फ आरएनए पहुंचा और डीएनए पहुंचा, तो यहां भी आपको पता है ट्रांसफॉर्मेशन हुई, यहां भी आपको पता है ट्रांसफॉर्मेशन हुई। यानी प्रोटीन को अगर आप रोक रहे हो तब भी ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, आरएनए को अगर आप रोक रहे हो तब भी ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। तो मेन कौन है, मेन इन्होंने देखा कि जब ये डीएनए को रोक देते हैं ना तो ट्रांसफॉर्मेशन आपकी नहीं होती। इन्होंने देखा जब इन्होंने डीएनए को रोक दिया, डीएनए जब इन्होंने डाल दिया तो आपकी ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुई। अगर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुई डीएनए को रोकने पर, मतलब डीएनए ही ट्रांसफॉर्मेशन करा रहा था, यानी डीएनए ही वो एक्चुअल मटेरियल है जो एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में जा रहा था। तो इनडायरेक्टली आपका एवरी मैक्लियोड और मैकार्टी साहब ने प्रूव कर दिया कि डीएनए ही है जो कि जेनेटिक मटेरियल का काम करता है। DNA is the genetic material, ये आपका इनडायरेक्टली क्या हो गया, प्रूफ हो गया। DNA is the genetic material, ये इनडायरेक्टली क्या हो गया आपका दोस्त, प्रूफ हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहां पर भी साइंटिस्ट ने कहा कि यार हम पूरे तरीके से संतुष्ट नहीं हुए कि DNA is the genetic material, ठीक है। हो सकता है आपका प्रोटीएज ये जो आपने आइसोलेट किया है, जो प्रोटीन को डिग्रेड कर रहा हो, ये खराब हो, तो ये प्रोटीन को डाइजेस्ट कर ही ना पाया हो, प्रोटीन ही चला गया हो इस साइड, क्योंकि लोग उस टाइम पे प्रोटीन को लेके बहुत ऑब्सेस्ड थे, प्रोटीन का बहुत नाम था मार्केट में, तो लोग मानने को तैयार ही नहीं थे कि protein is not the genetic material, क्योंकि आप कहीं भी किसी चीज को काम करते हुए देखोगे अपनी बॉडी में, दैट इज प्रोटीन। आप एंजाइम को काम करते हुए देखो, दैट इज प्रोटीन। आप अपने नेल्स देखो प्रोटीन के बने हैं, हेयर देखो प्रोटीन के बने हैं, आप अपने सेल में देखो मेजरली आपको मेम्ब्रेन के अंदर जो फंक्शनिंग करता हुआ दिखाई देगा दैट इज प्रोटीन, क्योंकि protein are the work horses. DNA तो मालिक है भाई, डीएनए तो सिग्नल देता है कि भैया आरएनए बनाओ, प्रोटीन बनाओ। क्या प्रोटीन बनेगा वो डीएनए पे डिपेंड करता है। तो डीएनए राजा आदमी है, डीएनए मालिक आदमी है। काम कौन करेगा, वर्क हॉर्स कौन है, प्रोटीन है। तो इसीलिए प्रोटीन इतना अबंडेंट है कि लोगों को लगता था यार सारे काम तो प्रोटीन कर रहा है, बट किसी ने यह नहीं सोचा कि किसी के कहने पे तो कर रहा होगा काम। वो जिसके कहने पे काम कर रहा है, that molecule, that mastermind molecule is DNA. तो इसको प्रूव करना वाज वेरी डिफिकल्ट। और यहां पर जो अनइक्विवोकल प्रूफ दिया गया, अनइक्विवोकल प्रूफ मतलब जिसने भैया सबकी बोलती बंद कर दी, है ना, यहां पर सबकी बोलती बंद हो गई, सब लोगों ने मान लिया कि DNA is the genetic material. ये आपका किन्होंने दिया था, हर्शी एंड चेज साहब ने दिया था। Alfred Hershey and Martha Chase ने ये आपका प्रूफ दिया। इन्होंने किसको यूज किया, इन्होंने बैक्टीरिया को यूज किया। Bacteria used along with bacteriophage. Bacteriophage क्या होता है? बैक्टीरियोफेज मतलब एक ऐसा वायरस जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है। एंड यहां पर तीन फेजेस में ये काम जो है हमारा चला। पहला फेज जब आपका बैक्टीरियोफेज जो है यानी वायरस जो है वो इन्फेक्ट कर रहा है आपके बैक्टीरिया को, that is called as attachment. तो इसको मैं एबीसी स्कीम कहता हूं। पहले आपका बैक्टीरियोफेज अटैच हुआ, दूसरा ब्लेंडिंग हुई, चिपक गया वहां पर जाकर, तीसरा क्या हुआ, सेंट्रीफ्यूगेशन हुआ, अलग करने की कोशिश करी हमने इन मॉलिक्यूल्स को, यानी आपके बैक्टीरिया को एंड बैक्टीरियोफेज को। अटैचमेंट, ब्लेंडिंग, सेंट्रीफ्यूगेशन, एबीसी जो है यहां पर आपको देखने को मिला। स्पेसिफिक चीजें क्या थी यहां पर, दो मॉलिक्यूल्स का इस्तेमाल किया गया। एक तो आपका सल्फर जो कि 35 फॉर्मेट में था, यानी रेडियो एक्टिव था, यानी रेडियो एक्टिव था। एंड दूसरा जो था ये था आपका फॉस्फोरस जो 32 टाइप में था, यानी ये भी आपका कैसा था, रेडियो एक्टिव था, यानी ये भी आपका कैसा था, रेडियो एक्टिव था। अब देखो भैया क्या हुआ, सल्फर कहां पर पाया जाएगा? दो मेजर चीजों में डिबेट थी, प्रोटीन और डीएनए। सल्फर कहां पर पाया जाएगा? सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड्स होते हैं सिस्टीन और मिथायोनिन, जो कि किसमें पाए जाएंगे, प्रोटीन में पाए जाएंगे। डीएनए में सल्फर का कोई लेना देना है ही नहीं, तो यहां पर ये किसमें पाए जाएंगे, only in protein, only in protein. And यहां पर फॉस्फेट जो है आपको पता है कि डीएनए तीन अलग-अलग चीजों से मिलकर बना है, नाइट्रोजनस बेस, ठीक है, शुगर एंड फॉस्फेट। तो फॉस्फेट आपका सिर्फ कहां पर था, न्यूक्लिक एसिड में था, ओनली इन डीएनए था, इसका प्रोटीन से कोई लेना देना नहीं था, ठीक है। अब देखो दोस्त क्या हुआ, अब यहां पर हमने एक जो बैक्टीरिया है वो रखा और इस बैक्टीरिया के ऊपर हमने जो फेज है इसका अटैक करा दिया, ठीक है। और तीनों स्टेज हम यहां पर बना लेते हैं, attachment, blending and centrifugation. Attachment, blending and centrifugation. क्या हुआ दोस्त यहां पर, सबसे पहले देखो, एक तरफ हम बना लेते हैं रेडियो एक्टिव प्रोटीन, यानी जो आपका वायरस का कोट है, जो प्रोटीन है, ये तो आपका रेडियो एक्टिव है, और इसके अंदर जो डीएनए है ये आपका क्या है, सेफ है, ये रेडियो एक्टिव नहीं है। दूसरी साइड हमने क्या बनाया, दूसरी साइड हमने बनाया कि ये जो आपका वायरस है ये तो आपका एकदम नॉर्मल है, और यहां पर आपका डीएनए जो है ये रेडियो एक्टिव है। So this is the first step called as attachment. Attachment के बाद क्या हुआ, ब्लेंडिंग हुई। ब्लेंडिंग मतलब अब ये जो डीएनए है यही सिर्फ आपका अंदर जाता है। अभी हमें पता नहीं है कि सिर्फ डीएनए अंदर जाता है, ठीक है, अभी हमने इसको एक्सपेरिमेंट से प्रूव नहीं किया है, बट हमें जनरली किताबों में लिखा हुआ पता है ज्ञान, तो हम उसको यहां पर इंप्लाई कर रहे हैं। अब इसको हम प्रूव भी करेंगे। अभी हमने क्या देखा कि डीएनए अंदर चला गया है। यहां पर हमने क्या देखा, भाई यहां भी डीएनए आपका जो जेनेटिक मटेरियल है वो अंदर चला जाएगा, तो यहां भी आपका डीएनए अंदर चला गया है। अब हम क्या करेंगे, थर्ड स्टेप के अंदर सेंट्रीफ्यूगेशन करेंगे। जब इन चीजों की हम लोग सेंट्रीफ्यूगेशन करेंगे तो ऊपर वाला पार्ट जो है ये अलग हो जाएगा, हट जाएगा, है ना, ये हट जाएगा और अंदर जो है आपका डीएनए पड़ा हुआ रह जाएगा। तो यहां पर भी ये जो बैक्टीरियोफेज का प्रोटीन कोट है ये आपका हट जाएगा और डीएनए अंदर पड़ा रहेगा। अब आप क्या करो, इसका एनालिसिस करो। अब आप ये जो हमारे पास फाइनल चीजें आई है इनका एनालिसिस करो। आपको क्या पता लगेगा कि ऊपर वाला जो पार्ट है जो हट चुका है उसके अंदर रेडियो एक्टिविटी है। यहां पर आप क्या बोलेंगे, supernatant has radioactivity, has radioactivity. यानी आप अगर यहां पर टेस्ट ट्यूब बनाकर देखेंगे तो आपको पता लगेगा उस टेस्ट ट्यूब के अंदर मेन कंपोनेंट क्या है, मेन कंपोनेंट जो सेल है उसके अंदर तो आपका डीएनए पाया जा रहा है जो कि आपका नीचे है, एंड ऊपर आपका ऐसा कंपोनेंट है जो कि रेडियो एक्टिव है। तो सुपरनेटेंट रेडियो एक्टिव है, नीचे वाला जो पार्ट है सेल वाला पार्ट वो रेडियो एक्टिव नहीं है। यानी आपको यह पता लगता है कि जो पार्ट रेडियो एक्टिव था यानी प्रोटीन जो रेडियो एक्टिव था ये तो सेल के अंदर घुसा ही नहीं, जो सेल के अंदर घुसा ही नहीं, जो इन्फेक्शन कर ही नहीं पा रहा, वो जेनेटिक मटेरियल नहीं हो सकता। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, यहां पे जब इन्होंने ये एनालिसिस देखा तो इन्होंने पाया जो चीज सेल के अंदर घुसी वो आपकी रेडियो एक्टिव थी, और सेल के अंदर क्या घुसा, radioactive part. Radioactive part कौन सा था, फॉस्फेट। फॉस्फेट किसमें था, सिर्फ और सिर्फ डीएनए में।
यानी डीएनए आपका रेडियो एक्टिव है, बाहर जो निकला आपका प्रोटीन वो रेडियो एक्टिव है ही नहीं, सुपरनेटेंट आपका बाहर निकल गया। यानी इस एक्सपेरिमेंट से भी हमें पता लगा कि प्रोटीन अंदर नहीं जाता, सिर्फ डीएनए अंदर जाता है। इस एक्सपेरिमेंट से भी हमें पता लगा प्रोटीन अंदर नहीं जाता, सिर्फ डीएनए अंदर जाता है। तो ये एक ऐसा एक्सपेरिमेंट था जहां पर हमको क्लियर कट पता लग गया कि भैया DNA is the genetic material. यहां पर अटैचमेंट, ब्लेंडिंग एंड सेंट्रीफ्यूगेशन होती है। यहां हमें एग्जैक्टली आके पता लग गया कि DNA is the genetic material. अब मेन जो जंग स्टार्ट हुई वो ये हुई कि भैया DNA is the genetic material, ठीक है, पता लग गया, इसका स्ट्रक्चर तो बताओ, कैसा दिखता है ये तो बताओ। तो इन्होंने कहा कि डीएनए क्या है, एक टाइप ऑफ न्यूक्लिक एसिड है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। तो न्यूक्लिक एसिड यूजुअली कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के होते हैं, ठीक है। एक तो आपका मेजर जेनेटिक मटेरियल जिसको हम क्या कहते हैं, डीएनए, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, और एक आपका आरएनए, राइबोज न्यूक्लिक एसिड। और इन दोनों के दोनों न्यूक्लिक एसिड्स के अंदर ही तीन डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं। पहला आपका नाइट्रोजनस बेस। नाइट्रोजनस बेस यहां पर कौन से होते हैं? एडेनिन, ग्वानिन, थाइमिन, साइटोसिन। यहां पर अगर आप देखोगे तो टी की जगह क्या आ जाता है? यूरेसिल आ जाता है। तो यहां पर एयूजीसी पाए जाते हैं एटीजीसी की जगह। यहां पर थाइमिन यूनिक है, यहां पर आपका यूरेसिल यूनिक है। यहां पर जो शुगर है उस शुगर का नाम क्या हो जाएगा? उस शुगर का नाम हो जाएगा डीऑक्सी राइबोज, डीऑक्सी राइबोज शुगर। और नाम है डीऑक्सी राइबोज, ये आरएनए है तो इसमें कौन सी शुगर हो जाएगी? इसमें हो जाएगी राइबोज, इसमें हो जाएगी राइबोज। यहां पर देखोगे थर्ड चीज जो पाई जाती है वो है फॉस्फेट या फॉस्फोरिक एसिड मॉलिक्यूल, और ये यहां पर भी देखने को मिलेगी, ये है आपकी फॉस्फेट विच इज कॉमन और द फॉस्फोरिक एसिड मॉलिक्यूल, ठीक है। Nitrogenous base, sugar, phosphate, nitrogenous base, sugar, phosphate. बस शुगर डिफरेंट है, यहां पर राइबोज है, यहां पर डीऑक्सीराइबोज है, यहां पर एटीजीसी है नाइट्रोजनस बेस, यहां पर एयूजीसी है, फॉस्फेट फॉस्फेट दोनों जगह पर कॉमन हो जाएगा। ये वाला पार्ट अगर आप देखो then this part is common at both of the places. अब देखते हैं कि भैया ये जो स्ट्रक्चर है ये बनता कैसे है, ठीक है। चारगाफ रूल सबसे पहले समझ लेते हैं। अगर एक एडेनिन है तो ये हमेशा थाइमिन के साथ ही बाइंड करेगा दूसरे स्ट्रैंड पर दो हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ, और सी है तो ये हमेशा जी के साथ ही बाइंड करेगा विद थ्री हाइड्रोजन बॉन्ड्स। अगर हम बात कर रहे हैं आरएनए की, तो ए के सामने क्या आ जाएगा, टी की जगह यू आ जाएगा, क्योंकि टी तो है ही नहीं यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ टी है, वहां पे तो टी है ही नहीं। टी की जगह कौन आया, यू। तो यहाँ पे ए टी बॉन्ड बना रहा था, वहां पे ए यू बॉन्ड बना लेगा अगर बनेगा बॉन्ड तब, क्योंकि आरएनए इज सिंगल स्ट्रैंडेड। लेकिन तब भी रूल्स ऑफ कॉम्प्लीमेंटेरिटी को अगर हम देखें तो ए के सामने अगर टी आता है डीएनए में, तो आरएनए कभी अगर डबल स्ट्रैंडेड हुआ तो ए के सामने क्या आएगा, यू आएगा, क्योंकि टी तो है ही नहीं वहां पे। ठीक है, ये आपके रूल्स हैं। अब देखिए भैया क्या हुआ, अब आपके ये जो नाइट्रोजनस बेस है ना, ये दो तरीके के होते हैं। पहला जो नाइट्रोजनस बेस है यह है प्यूरिन, और दूसरा जो नाइट्रोजनस बेस है ये क्या है, ये है पिरिमिडीन। पहला प्यूरिन, दूसरा पिरिमिडीन। क्या हुआ यहां पर, बहुत गौर से देखिए। प्यूरिन जो है ये आपका नाइन मेंबर्ड है, नौ मेंबर यहां पर पाए जाते हैं, और पांच को छोड़ के हर पोजीशन पे, हर ऑड पोजीशन पे नाइट्रोजन लगता है दोनों ही केसेस में। तो पांच को छोड़ के यानी वन थ्री फाइव छोड़ दिया मैंने, सेवन नाइन पोजीशन पर क्या लगेगा, नाइट्रोजन लगेगा। सिमिलरली ये जो पिरिमिडीन है ये कैसा है, ये सिक्स मेंबर्ड है, ये सिक्स मेंबर्ड है, एंड यहां पर भी नाइट्रोजन वन और थ्री पोजीशन पे लगेगा, क्योंकि सिक्स मेंबर्ड है तो सेवन और नाइन पोजीशन तो है नहीं, फाइव पे लगता नहीं है, तो इस पोजीशन पे आपका नाइट्रोजन लगेगा। अब how it is going to make a bond, how it is going to make a nucleotide, ये हम समझ लेते हैं। तो जब एक नाइट्रोजनस बेस है, जब एक नाइट्रोजनस बेस है ये पहले शुगर के साथ जुड़ता है तो क्या बनता है, शुगर के साथ जब जुड़ रहा है तो एस फॉर क्या बनता है, न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोसाइड बनता है। और जब ये न्यूक्लियोसाइड यानी नाइट्रोजनस बेस और शुगर ऑलरेडी जुड़ चुके हैं, जब ये न्यूक्लियोसाइड फॉस्फेट के साथ जुड़ता है तो क्या बनता है आपका न्यूक्लियोटाइड। और ये न्यूक्लियोटाइड जब अपने आप को ग्रो कराता रहता है दोस्त, ये न्यूक्लियोटाइड जब बहुत सारे मॉलिक्यूल जुड़ जाते हैं तो इसे आप कहते हो पॉलीन्यूक्लियोटाइड। और पॉलीन्यूक्लियोटाइड को ही आप प्यार से क्या कहते हो, न्यूक्लिक एसिड। यानी कोई अगर आपको बोले कि न्यूक्लिक एसिड किसका पॉलीमर है, न्यूक्लियोसाइड का या न्यूक्लियोटाइड का, ये न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर है। बिना फॉस्फेट बॉन्डिंग नहीं हो पाएगी, न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर है। यह बात हमें जाननी है, ठीक है दोस्त। अब हम देखते हैं कि डीएनए का स्ट्रक्चर आखिर बनता कैसे है या किसी भी पर्टिकुलर न्यूक्लिक एसिड का स्ट्रक्चर बनता कैसे है। यहां पर मैं क्या ले रहा हूं, एक आपका प्यूरिन ले रहा हूं, ठीक है। तो छह मेंबर की मेरे पास ये रिंग है पांच मेंबर की मेरे पास ये रिंग है, अगर ये फ्यूज हो गई तो नौ मेंबर की मेरे पास रिंग बन चुकी है, ठीक है। अब नाइट्रोजनस बेस इसे कहा जाता है, तो चार पोजीशन के ऊपर आपकी नाइट्रोजन यहां पर लगी रहती है, है ना। 1379 पोजीशन के ऊपर यहां पर नाइट्रोजन लगी रहेगी। अब ये वाला जो नाइट्रो-, नाइट्रोजन है यहां पर, इसके साथ कौन बाइंड करेगी आपकी शुगर, शुगर। ये आपकी सेकंड पोजीशन है, इसके ऊपर OH हो सकता है, H O H, H O H, H O H and so on, ठीक है। अगर इसके ऊपर OH है, इट इज राइबोज शुगर। अगर आपने डिलीट कर दिया यहां से ऑक्सीजन और सिर्फ H लगा दिया, इट इज डीऑक्सीराइबोज। तो अगर मैं डीएनए बनाऊंगा तो मैं इस शुगर पे सिर्फ एच एच लगाऊंगा ऊपर नीचे, और अगर मैं आपका आरएनए बनाऊंगा तो मैं एच ओ एच लगाऊंगा। ये जो ऑक्सीजन है ये रिएक्टिविटी प्रोवाइड करता है, तो RNA is more reactive than DNA. उसके दो रीजन है, पहला एक्स्ट्रा ऑक्सीजन है आरएनए के अंदर, दूसरा यूरेसिल है, थायमीन नहीं है, तो uracil also contributes to the reactivity. तो यहां पर लेट्स से हम लोग डीएनए बना रहे हैं, तो यहां पे आपका एच एच आ जाएगा, डीऑक्सी हो गया, यहां पर एच ओ एच आ जाएगा, एंड यहां पर क्या आ जाएगा आपका C H two O H. अब यहां पर मैं क्या करता हूं, इस एच को हटा देता हूं और यहां पर क्या लगा देता हूं, फॉस्फेट मॉलिक्यूल लगा देता हूं। यहां पर मैं क्या लगाता हूं, फॉस्फेट मॉलिक्यूल लगा देता हूं। तो ये नाइट्रोजनस बेस है, ये आपकी शुगर है। नाइट्रोजनस बेस और शुगर को जोड़ने वाला ये जो बॉन्ड है ये ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है। ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड मतलब शुगर जो बॉन्ड बनाती है, ग्लाइको का मतलब शुगर, और नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड बना रही है तो एन ग्लाइकोसिडिक। और यहां पर ये जो फॉस्फेट के साथ बॉन्ड बन रहा है, क्या ये फॉस्फोएस्टर बॉन्ड नहीं हो गया? ये फॉस्फोएस्टर बॉन्ड हो गया, ठीक है। जब ये मॉलिक्यूल आगे चल के एक और न्यूक्लियोटाइड के साथ रिएक्ट करेगा तो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बन जाएगा, क्योंकि दो एस्टर बॉन्ड बनेंगे ना। अब दो न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल आपस में जुड़ रहे हैं, ये तो कंप्लीट एक न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल है, एक नाइट्रोजनस बेस, एक शुगर, एक आपका फॉस्फेट, ये एक न्यूक्लियोटाइड है। पर मैंने क्या बताया, जब डीएनए या आरएनए बनेगा तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स आएंगे, बहुत ज्यादा न्यूक्लियोटाइड के मॉलिक्यूल्स आएंगे, तो सब जब जुड़ेंगे अल्टीमेटली तो वहां पर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड आपको देखने को मिलेगा और इसकी पॉलीमराइजेशन होती रहेगी। क्या होती रहेगी? इसकी पॉलीमराइजेशन होती रहेगी। ठीक है भाई, ये चीजें आपको अच्छे तरीके से जाननी है, पहचाननी है। Got it? अब देखो, ये आपका एक मॉलिक्यूल है and what you need to do is you need to understand its complete structure. तो इसका कंप्लीट स्ट्रक्चर किन्होंने दिया, सबसे पहले तो उनका नाम हम लोग देख लेते हैं। एक्सरे डिफ्रैक्शन एक मेथड है जिससे कुछ साइंटिस्ट ने डेटा निकाला। उन साइंटिस्ट का नाम था विल्किंस एंड रोजालिन फ्रैंकलिन। तो विल्किंस एंड फ्रैंकलिन ने एक्सरे डिफ्रैक्शन का डेटा निकाला और इस एक्सरे डिफ्रैक्शन के डेटा को समझ के एनालाइज करके वॉटसन एंड क्रिक साहब ने डीएनए का स्ट्रक्चर दिया, जिसे क्या बोला जाता है, double helix model of DNA. यह आपका वॉटसन एंड क्रिक साहब ने दिया। ठीक है, तो ये चार साइंटिस्ट थे जिनका अहम रोल था in elucidating the structure of DNA, Wilkins, Franklin, Watson and Crick. अब इनमें से तीन को नोबेल प्राइज मिला, विल्किंस को, वॉटसन को एंड क्रिक को। फ्रैंकलिन जो है, रोजालिन फ्रैंकलिन, इनको नोबेल प्राइज नहीं मिला क्योंकि Nobel prize is not awarded posthumously. अगर आपकी डेथ हो जाती है नोबेल प्राइज मिलने से पहले तो आपको नोबेल प्राइज नहीं दिया जाएगा। नोबेल प्राइज सिर्फ और सिर्फ जिंदा साइंटिस्ट को ही दिया जाता है, यह बात हमेशा याद रखना। अदरवाइज आज काफी ऐसे साइंटिस्ट होते जिनको नोबेल प्राइज मिलता। For example the father of genetics, जिनका वर्क अननोटिस चला गया जब तक वो जिंदा थे और उनके बाद उनके काम की रीडिस्कवरी करी गई, एंड आज जेनेटिक्स के सबसे रेलेवेंट साइंटिस्ट जो है, फादर ऑफ जेनेटिक्स कहे जाते हैं obviously, that is Gregor Johann Mendel. उनके काम को कभी एक अच्छे पब्लिशर ने पब्लिश तक नहीं किया, वो काम जो है आज शायद करोड़ों लोगों तक पहुंच पाता, जो कि पहुंचा भी है, ओनली बायोलॉजिस्ट तक ही अभी कंसोलिडेटेड है ये काम, लेकिन उनकी वाहवाही बहुत दूर तक जानी चाहिए थी जो कि किसी को नहीं सुनाई दी। सेकेंडली, काफ़ी सारे ऐसे इंडियन साइंटिस्ट हैं जिनको नोबेल प्राइज मिलना चाहिए था, है ना। और आज भी हम लोग सोच रहे हैं कि काफ़ी साइंटिस्ट ऐसे हैं जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जिनको नोबेल प्राइज मिले, एंड होपफुली आगे चल के मिलेगा भी। सो, आते हैं टॉपिक पर वापस। Wilkins, Franklin, Watson and Crick ने double helical model of DNA provide किया। इन्होंने क्या क्या कहा, इस चीज को सबसे पहले जान लेते हैं। इन्होंने कहा कि डीएनए जो है इसमें आपकी डबल हेलिक्स बोल दिया इन्होंने, तो दो हेलिक्स है और ये दोनों एंटी पैरेलल है। अगर एक हेलिक्स 5 प्राइम टू 3 प्राइम जा रही है तो दूसरी हेलिक्स आपकी बिल्कुल उल्टी जाएगी। यहां पर एक हेलिक्स का 3 प्राइम है तो यहां पर 5 प्राइम होगा, यहां पर 5 प्राइम है तो यहां पे 3 प्राइम होगा। यानी ये जो आपका मॉडल है, पहली बात तो डबल स्ट्रैंडेड है, दूसरी बात एंटी पैरेलल है।
दोनों जो आपकी you know chains है, हेलिसेस है, ये एकदम दूसरे के अपोजिट भाग रहे हैं, एक 5 प्राइम टू 3 प्राइम, एक 5 प्राइम टू 3 प्राइम। अब ये 5 प्राइम 3 प्राइम क्या है? यहां पर अगर आप देखोगे तो कार्बन की पोजीशंस है, this is carbon number 1 prime, this carbon 2 prime, 3 prime, यहां पे कार्बन है 4 प्राइम, यहां पे वाला कार्बन है 5 प्राइम। तो 5 प्राइम पर क्या लगा रहता है? फॉस्फेट लगा रहता है, और ये जो 3 प्राइम है यहां पर OH रहता है। अब अगर यहां पर एक और न्यूक्लियोटाइड आता है तो ये OH तो बाउंड हो जाएगा, लेकिन सबसे लास्ट जो न्यूक्लियोटाइड है ना उसका OH फ्री रहता है। तो अगर आप पूरा एक डीएनए का स्ट्रैंड बनाते हो तो एक साइड में आपको फॉस्फेट फ्री मिलेगा, एक साइड में आपको OH फ्री मिलेगा। फिर इस OH के ऊपर आप और मॉलिक्यूल्स लगा सकते हो, न्यूक्लियोटाइड के और मॉलिक्यूल्स लगा सकते हो, यानी ये फ्री 3 प्राइम OH आपको चाहिए ही चाहिए अगर आपको और न्यूक्लियोटाइड्स ऐड करने हैं तो। ये पॉइंट हमें रेप्लिकेशन में बहुत काम आएगा। और 5 प्राइम पे जो फॉस्फेट है वो आपका सबसे ऊपर टिककर बैठा रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि एक 5 प्राइम टू 3 प्राइम है, एक इस साइड से 5 प्राइम टू 3 प्राइम है। ये जो बैकबोन है मेरे दोस्त, ये बैकबोन बनी किस चीज की है? ये बैकबोन बनी किस चीज की है? ये बैकबोन बनी है भाई शुगर प्लस फॉस्फेट की। और अगर ये शुगर और फॉस्फेट की बैकबोन है तो नाइट्रोजनस बेसिस कहां पर है? नाइट्रोजनस बेसिस है अंदर की साइड, यहां पर, तो दे आर प्रेजेंट इनवर्ड, है ना। एक थोड़ा सा डिटेल में बनाकर देख लेते हैं। समझ लो यहां पर ए है तो ए के बगल में क्या आएगा? डबल बॉन्ड लगेगा, और डबल बॉन्ड लगकर क्या आएगा? टी आएगा। <coughs> ए है तो डबल बॉन्ड लगकर टी आएगा। यहां पर सी है, ट्रिपल बॉन्ड लगकर जी आएगा। यहां पर ए है, डबल बॉन्ड लगकर टी आएगा। यहां पर सी है, ट्रिपल बॉन्ड लगकर जी आएगा, एंड सो ऑन। ए है, डबल बॉन्ड लगकर टी आएगा। और इस प्रकार से चीजें आपकी होती रहेंगी एंड ये आपका क्या हो जाएगी? एक पिच हो जाएगी। ऑलराइट, यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये जो एक टर्न है, ये जो एक टर्न है जिसे पिच ऑफ द हेलिक्स कहा जाता है, ये कहा गया भैया 34 एंगस्ट्रॉम का टर्न है। 34 एंगस्ट्रॉम को अगर आप नैनोमीटर में कन्वर्ट करते हो तो क्या हो जाएगा? 3.4 नैनोमीटर हो जाएगा, ठीक है। और कहा गया कि एक टर्न के अंदर 10 नाइट्रोजनस बेस पेयर होते हैं, है ना, 10 बेस पेयर होंगे। यहां पर अगर आप देख रहे हैं तो इस साइड 10 आपके होंगे नाइट्रोजनस बेसिस, और इस साइड भी आपके 10 नाइट्रोजनस बेसिस होंगे, और इनका क्या बन जाएगा? पेयर फिर बन जाएगा। इनका क्या हो जाएगा? पेयर फिर बन जाएगा। सो अगर आपको निकालना हो कि भैया इन दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस है, तो आप क्या करोगे भाई, 34 एंगस्ट्रॉम था टोटल इस पिच का साइज, और इसमें 10 नाइट्रोजनस बेसिस हैं, तो क्या हो जाएगा? 3.4 एंगस्ट्रॉम हो जाएगा, या फिर नैनोमीटर में आप कन्वर्ट करोगे तो 0.34 नैनोमीटर आपका हो जाएगा। ये जो है आपकी 20 जो है this is your diameter of DNA, right. 20 angstrom जो है आपका यहां पर ये डायमीटर होता है। सो, जो नाइट्रोजनस बेस है अंदर की साइड है और आपकी बैकबोन जो है वो शुगर और फॉस्फेट की बनी हुई है। ये डीएनए का आपका क्या है, स्ट्रक्चर है, और ये स्ट्रक्चर के क्रक्स पॉइंट्स हैं। ठीक है, तो आप डीएनए का स्ट्रक्चर देख लिया। Now we need to understand कि भैया डीएनए जो है मेजॉरिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स के अंदर जेनेटिक मटेरियल क्यों है, क्या है डीएनए में ऐसा। सबसे पहली चीज इसमें स्टेबिलिटी है, क्योंकि मैंने आपको यहां पर बताया एक ऑक्सीजन यहां पर कम है। मैंने आपको यहां पर क्या बताया कि एक ऑक्सीजन यहां पर कम है, ये डीऑक्सी है, इसीलिए यहां पर एच लगा हुआ है। अगर आप यहां पर आरएनए बना रहे होते तो यहां पे ओएच लगा हुआ होता है, यानी आरएनए में एक ऑक्सीजन ज्यादा है तो वो ज्यादा रिएक्टिव है। अगर रिएक्टिव है तो आरएनए अलग-अलग काम करता है, वो रिएक्टिव है तो एंजाइम का काम भी करता है, उसे राइबोजाइम कहते हैं, राइट। देन उसके बाद अगर आप देखें तो आरएनए जो है एक स्ट्रक्चरल मॉलिक्यूल भी है। आपने राइबोसोम का नाम सुना होगा, वो किससे बनता है? प्रोटीन और आरआरएनए से मिलकर बना होता है, यानी राइबोसोमल आरएनए से मिलकर बना होता है, यानी राइबोसोम जो है उसका जो स्ट्रक्चर है वो बनाने में भी आरएनए का रोल है। देन जब आप बात करेंगे अडेप्टर की, जब आप प्रोटीन सिंथेसाइज कर रहे होंगे तो प्रोटीन बनाने के लिए एक एक अमीनो एसिड को जोड़ना पड़ता है, वो एक एक अमीनो एसिड पकड़ करके कौन लेकर के आएगा? आपका टीआरएनए, जिसे हम अडेप्टर मॉलिक्यूल बोलते हैं। तो आरएनए के बहुत सारे काम हैं। जब इनिशियली धरती पर लाइफ की शुरुआत हुई थी तो हमें एक, एक स्विस नाइफ चाहिए था। स्विस नाइफ क्या होता है? एक मार्केट में एक चाकू सा मिलता है, है ना, उससे काफी काम कर सकते हैं। मतलब वो चाकू है वो सेल्फ डिफेंस के लिए भी काम आता है, वो उसमें एक अलग प्रकार का चाकू निकलेगा ऐसा टेढ़ा मेढ़ा, कोई सब्जी काटने के लिए काम आता है, कोई अंडा फोड़ने के लिए काम आता है, कोई नेल कटर का काम करता है, कोई नाखून पहनाने के काम आता है। उसे हम स्विस नाइफ बोलते हैं। वो किसी भी काम आ सकता है, मल्टीपर्पज नाइफ आता है ना, वो तीन चार खुल जाता है ऐसे ठाक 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 करके। वैसा एक मॉलिक्यूल चाहिए था हमें जो भाई स्ट्रक्चर भी दे दे तो आरआरएनए ले लो, जो टेम्पलेट का काम भी कर दे एमआरएनए ले लो, जो अडेप्टर का काम भी कर दे टीआरएनए ले लो, जो जेनेटिक मटेरियल का काम भी कर दे फिर से एमआरएनए ले लो, जो सब काम कर सके इनिशियली। बाद में तो कुछ ना कुछ प्रोसेस स्ट्रीमलाइन हो ही जाते हैं, तो बाद में तो डीएनए आ ही गया, लेकिन इनिशियली ऐसा मॉलिक्यूल चाहिए था हमें जो भाई हर चीज में गर्दा उड़ा दे। That mastermind molecule was RNA. So that was the first genetic material. उसके बाद म्यूटेशन से आपका क्या बना है? डीएनए बना है। अब यहां पर स्ट्रक्चर हो गया। Now we need to understand the process of its replication. तो जब आपके वॉटसन और क्रिक साहब ने द स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए दिया, उस टाइम पर इन्होंने कहा कि it has not fallen from our notice that we need to work upon its replication scheme also. Chargaff rule फालतू के नहीं है। अगर मुझे ये इंफॉर्मेशन पता है कि ए टी के साथ ही बाइंड करेगा, सी जी के साथ ही बाइंड करेगा, तो इस इंफॉर्मेशन की कुछ तो वैल्यू है।
उस वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन को मुझे डिकोड करना है और मुझे एनालिसिस करना है कि भैया रेप्लिकेशन डीएनए की आखिर होती कैसे। So what they have done is to find out the scheme of DNA replication. उन्होंने क्या बोला, अगर डीएनए आपका डबल स्ट्रैंडेड है जो कि है, इन्होंने बोला ड्यूरिंग रेप्लिकेशन ये दोनों के दोनों स्ट्रैंड खुल जाते हैं और हर स्ट्रैंड अपना कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड तैयार करने की फिराक में लग जाता है। तो एक एक स्ट्रैंड जो है पेरेंटल स्ट्रैंड ये तो आपका पुराना होता है और एक एक स्ट्रैंड जो है नए मॉलिक्यूल में, डॉटर मॉलिक्यूल में ये नया बनेगा। यानी एक स्ट्रैंड आपका कैसा होगा, पेरेंटल स्ट्रैंड होगा, एक स्ट्रैंड आपका कैसा होगा, ओल्ड स्ट्रैंड होगा, जबकि एक स्ट्रैंड आपका कैसा हो जाएगा, एक स्ट्रैंड आपका न्यू स्ट्रैंड हो जाएगा। यानी आप क्या बोल सकते हो कि 50% नया मॉलिक्यूल बनेगा, 50% पुराना, यानी कंजर्व तो हुआ डीएनए लेकिन सिर्फ हाफ, तो इसे आप क्या कह सकते हो, 50% कंजर्व्ड, इसे आप क्या बोल सकते हो, semi conservative model of DNA replication. Semi conservative model of DNA replication, आधा कंजर्व किया आधा नया बनाया। तो इसमें आपके दो इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट्स आते हैं जो कि हम लोगों को देखने हैं। पहला एक्सपेरिमेंट जो है वो आपका बैक्टीरिया पर किया गया और दूसरा एक्सपेरिमेंट जो है वो आपका यूकैरियोट पे किया गया, रेडियो एक्टिव थाइमिडीन को लेकर के, जो कि टेलर और उनके कलीग्स ने किया वीसिया फाबा पे, यानी फाबा बीन्स के ऊपर। अब बीन है तो automatically it's a vegetable and ultimately it's a eukaryote. E coli पे जो एक्सपेरिमेंट हुआ वो कैसा हुआ, सबसे पहले ई कोलाई को ग्रो कराया गया एक ऐसे मटेरियल के ऊपर जहां जो नाइट्रोजन था वो आपका एबनॉर्मल है। नाइट्रोजन N14 होता है, यहां पर क्या है N15 है। N15 क्या है, रेडियो आइसोटोप नहीं है, it's a heavy isotope, radioactive नहीं है, ये हैवी आइसोटोप है। तो अगर ई कोलाई को कई जनरेशन तक आप ग्रो करा रहे हो ऐसे NH4Cl पे, ऐसे अमोनियम क्लोराइड पे जो कि उसके खाने का मटेरियल है जिसमें हैवी नाइट्रोजन है, तो क्या आपका ये जो ई कोलाई है इसका डीएनए काफी जनरेशंस बाद आपका N15 N15 carry करने लगेगा? बिल्कुल कैरी करने लगेगा भाई, जो खाएगा वही तो पाएगा। अगर है ही आसपास N15 तो सारे के सारे डीएनए स्ट्रैंड्स N15 हो जाएंगे, बिल्कुल हो जाएंगे। फिर इसे क्या कर दिया भैया, नॉर्मल जगह पर ले गए। अगर इसे नॉर्मल जगह पर ले गए, अब इसे नॉर्मल जगह पर ले गए जहां पर जो NH4Cl था ये N14 था, तो अब क्या हो जाएगा, जो पुराने स्ट्रैंड है वो आपके N15 ही कैरी करेंगे, बट जो नए स्ट्रैंड है वो क्या करेंगे, अब नया मटेरियल उठाएंगे, N14 उठाएंगे। तो अब ये आपको एनालाइज करना है कि कितना इन्होंने N14 उठाया, कितना N15 बचा। सो उसके लिए आपका ये एक्सपेरिमेंट किया जाता है। So let's do the generation analysis. सबसे पहले जनरेशन हमारे पास जो थी वो थी ये वाली।
यहां पर आपका N पंद्रह है, यहां पर आपका N पंद्रह है, ताजा ताजा इस वाले मीडियम से उठा करके डीएनए को लाया गया है, ठीक है। तो जब हमने यहां पर एक टेस्ट ट्यूब रखी तो इस टेस्ट ट्यूब में हमें मिला, इसको टेढ़ी लेटा लेते हैं भाई टेस्ट ट्यूब को, है ना। तो यहां पर जब हमने टेस्ट ट्यूब रखी तो N fifteen is very heavy, तो नीचे की साइड आपका जो पूरा का पूरा माल था ये बैठा हुआ था, हैवी जो है सेगमेंट हमें देखने को यहां पर मिला टेस्ट ट्यूब के अंदर। अब हमने क्या किया, इकोलाई को यूजुअली डिवाइड करने में, रेप्लिकेट करने में 20 मिनट के आसपास लगती हैं, तो हमने इसे क्या किया, 20 मिनट का टाइम दे दिया। अगर आपने इसे 20 मिनट का टाइम दिया तो उसके बाद हमने क्या देखा, उसके बाद हमने देखा एक जो स्ट्रैंड है वो आपका सफेद है और दूसरा स्ट्रैंड जो है वो आपका ऐसा है। यानी हमने यहां पर क्या देखा कि one strand is having N fifteen type of nitrogen but the second strand is having N fourteen type of nitrogen, ठीक है। और अगर आपने एक डीएनए को रेप्लिकेट कराया है तो दो डीएनए मॉलिक्यूल्स बनेंगे ना, दो डॉटर सेल्स बनेंगे, दोनों डॉटर सेल में सेम कहानी थी, एक हैवी एक आपका लाइट, है ना। तो यहां पर क्या हुआ, एन फिफ्टीन हुआ और यहां पर आपका क्या हुआ, एन फोर्टीन हुआ। तो यहां पर क्या देखा गया, अगर आप टेस्ट ट्यूब में देखोगे तो N fifteen N fourteen N fifteen N fourteen, ये हैवी सेगमेंट में ना आकर क्या आएगी, यहां पर मीडियम सेगमेंट में आएगी, मीडियम सेगमेंट में आएगी। दोनों के दोनों डीएनए में एक 15 है, एक 14 है, एक 15 है, एक 14 है, मीडियम सेगमेंट में आया, हैवी सेगमेंट में नहीं आया। अब इसको मैं दोबारा से क्या करा देता हूं, इसको मैं दोबारा से 20 मिनट बाद रेप्लिकेट करा देता हूं। अब देखो टेम्पलेट स्ट्रैंड्स कैसे बनेंगे, ये आपका सफेद है, ये पीला, ये सफेद, ये पीला, चारों के चारों आपके स्ट्रैंड अलग हो जाएंगे, सफेद सफेद, बीच में क्या है आपका पीला पीला। अब नया जो स्ट्रैंड बनेगा वो तो सारा का सारा एन फोर्टीन उठाएगा नया वाला, तो नए स्ट्रैंड तो सारे के सारे ही पीले बनेंगे। नया स्ट्रैंड यहां पर भी पीला बना, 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 और इस हिसाब से ये चारों चीजें आपकी देखने को मिली। अब देखो क्या हुआ, ये वाला जो है ये कंप्लीट एन फोर्टीन है यानी लाइट है, ये वाला कंप्लीट एन फोर्टीन है यानी लाइट है, ये वाला आपका एन फोर्टीन फिफ्टीन है यानी हाइब्रिड है, ये वाला एन आपका फोर्टीन फिफ्टीन है यानी हाइब्रिड है। तो जब आप इसको प्लॉट करते हो, यहां पर एक टेस्ट ट्यूब को देखते हो, C S C L density gradient जब आप चलाते हो तो आपको पता लगा कि भैया यहां पर एक तो आपका क्या है, मीडियम है, और एक बैंड जो आएगा आपका वो कैसा आएगा, वो आपका लाइट आएगा, ये आपका लाइट आएगा। तो पहले एन फिफ्टीन एन फिफ्टीन वाले हैवी थे, फिर आपके मीडियम बने, फिर आपका मीडियम एंड लाइट दोनों बने। ये तभी हो सकता है जब एक स्ट्रैंड आपका पुराना हो, एक स्ट्रैंड आपका नया हो। तो आपका यहां पर क्या प्रूफ हो गया। किन साइंटिस्ट ने ये प्रूफ किया? मेसेल्सन एंड स्टाहल ने। मेसेल्सन एंड स्टाहल ने ये प्रूव कर दिया कि डीएनए का जो रेप्लिकेशन है it is semi conservative in nature, it is semi conservative. 50% DNA आपका कंजर्व होगा, 50% डीएनए आपका क्या होगा, नया बनेगा। सेम जो एक्सपेरिमेंट है ये यूकैरियोट्स में किसने किया, आपका टेलर एंड कोलीग्स ने। सेम एक्सपेरिमेंट आपका किन्होंने किया, टेलर एट आल, एट आल मतलब उनके सारे साथी ने। किस पे किया, वीसिया फाबा पे, जिसे हम फाबा बीन्स भी कहते हैं। और यहां पर हमने हैवी नाइट्रोजन का इस्तेमाल किया है, इन्होंने किस चीज का इस्तेमाल किया, रेडियो एक्टिव थाइमिडीन का इस्तेमाल किया है, रेडियो एक्टिव थाइमिडीन का इस्तेमाल किया है। This is the thing. अब हमें यह तो पता लग गया कि डीएनए रेप्लिकेशन सेमी कंजर्वेटिव है, बट अब हमें यह जानना है कि ये डीएनए रेप्लिकेशन होता कैसे है, ठीक है। तो नाउ अब हम कोशिश करेंगे कि पूरे के पूरे सेंट्रल डॉगमा को, सेंट्रल डॉगमा मतलब क्रिक साहब ने एक स्कीम दी थी, C for Crick, C for central dogma. Crick साहब ने एक स्कीम दी थी कि डीएनए से आरएनए कैसे बनेगा, आरएनए से प्रोटीन कैसे बनेगा। इस पूरे central dogma of molecular biology को हम कोशिश करेंगे इस एक स्क्रीन के ऊपर ही ले आए, और ये स्क्रीन इस पूरे चैप्टर की सबसे इंपॉर्टेंट स्क्रीन होगी, इसे बहुत गौर से देखना है दोस्त, ठीक है। सबसे पहले हमें पता है कि हमारे पास क्या है भैया, डीएनए है। ये हमारे पास है डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। अब ये जो डीएनए है, यहां पर एक स्ट्रैंड अगर 5 प्राइम टू 3 प्राइम है तो दूसरा स्ट्रैंड एकदम उल्टा हो जाएगा, 5 prime to 3 prime in different direction. अब हम यहां पर एक एंजाइम लगा देते हैं, उस एंजाइम का नाम क्या है, उस एंजाइम का नाम है हेलिकेज। हेलिकेज को हम लोग अनवाइंडेज भी कहते हैं। तो हेलिकेज जो है वो क्या करता है, इस पर्टिकुलर हेलिक्स को खोल देता है। ये गुथा हुआ डीएनए है, मैंने स्ट्रेट लाइन बनाई है बट ये गुथा हुआ डीएनए है, इसको क्या करेगा, बीच से खोल देगा, ठीक है। और अगर ये इसे खोल देगा तो ये डीएनए जो है ये आपका कैसा दिखने लग जाएगा, ये आपका कुछ ऐसा दिखने लग जाएगा। लेट्स से ये इस पॉइंट तक खुल चुका है एंड हेलिकेज फिर और आगे मूव करता जाएगा, तो यहां तक इसने खोल दिया है इस डीएनए को, ये अब और आगे तक इस डीएनए को खोलता रहेगा, और आगे तक इस डीएनए को खोलता रहेगा। तो यहां पर क्या देखने को मिला हमें, ये 5 प्राइम था, ये 3 प्राइम था, ये 3 प्राइम था, ये 5 प्राइम था, ये 5 प्राइम था, ये 3 प्राइम था, ये 5 प्राइम था, ये 3 प्राइम था। ये 6 जैसा दिखाई दे रहा है, इसको एक बार करेक्ट कर लेते हैं।
है ना। ये हमने देखा कि हेलिकेज ने यहां पर इस डीएनए को खोल दिया है, प्लस यहां पर क्या आते हैं एसएसबी प्रोटीन्स, यानी सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन, जो ये जो स्ट्रैंड खुले हैं इनको पास पास ना आने दे। सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन मतलब इन्हें सिंगल स्ट्रैंड ही बना के रखेंगे, ठीक है। और अब समझ लो एक चीज ऐसे गुथी हुई थी, आपने उसको बीच से खोल दिया तो एंड में तो टेंशन डेवलप हो जाएगी ना। समझ लो एक ऐसी ऐसी रस्सी थी, समझ लो एक ऐसी रस्सी थी, अब आपने इसको बीच से इतना चौड़ा कर दिया तो भाई ये वाले जो मॉलिक्यूल्स हैं ये तो पास पास आ जाएंगे ना, यहां पे तो टेंशन आ जाएगी बहुत सारी। इस टेंशन को खत्म करने के लिए यहां पर क्या एंजाइम लगाया जाता है, टोपोआइसोमरेज। ये क्या करता है, यहां पर कट लगाता है जिससे कि रिलीज हो जाए फटाफट रस्सियां, और इन्हें नॉर्मल फॉर्म में लाने के बाद सील कर देता है, दैट इज टोपोआइसोमरेज। अब Mind Map में हम हर चीज नहीं दिखा सकते, दैट्स वाई मैंने आपको अलग से बता दिया है। अब यहां पर क्या हुआ देखिए, यहां पर जो डीएनए रेप्लिकेशन है that happens from 5 prime to 3 prime only, एक ही डायरेक्शन में काम होगा। तो यहां पर आपका जो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड बनना स्टार्ट होगा ये 5 प्राइम टू 3 प्राइम होगा। अब इसी डायरेक्शन में डीएनए आपका खुल रहा है, तो क्या यहां पर जैसे जैसे डीएनए खुलता जाएगा वैसे वैसे अपने आप काम नहीं होता जाएगा? बिल्कुल होता जाएगा। This is called as continuous strand और द लीडिंग स्ट्रैंड। बट यहां पर इतना डीएनए खुला है, इतना डीएनए खुला है तो यहां पर क्या होता है, इनिशिएशन करने के लिए प्रोसेस का आपको आरएनए प्राइमर की जरूरत पड़ती है, ठीक है, क्योंकि फ्री थ्री प्राइम ओएच तो यहां पर है ही नहीं, तो आप ऐड किस पे करोगे, नए मॉलिक्यूल्स। भाई डीएनए बनाने के लिए आपको एटीपी, जीटीपी, सीटीपी, टीटीपी ऐड करने पड़ेंगे, है ना। जैसे एटीपी है, एटीपी की जो एंड के जो दो फॉस्फेट है ये तो एनर्जी प्रोवाइड करेंगे, और जो एडेनिन और एक फॉस्फेट बचेगा ये आपका जाकर ऐड होगा। मैंने आपको क्या बताया था, एक एडेनिन है, एक शुगर है, एक फॉस्फेट है, तो ये तो आपका न्यूक्लियोटाइड कहलाया ना भाई, न्यूक्लियोटाइड्स तो ऐड करने ही है। तो यहां पे आप क्या करोगे, जो एटीपी लेकर आओगे एनर्जी भी देगा आपके प्रोसेस के लिए, क्योंकि एनर्जी लग रही है यहाँ पे, पूरा डीएनए खुल रहा है पूरी बॉडी का, तो एनर्जी भी यहां पर चाहिए। तो यहां पर क्या हुआ, ये डीएनए जब इतना खुला था तो यहां से आपका प्रोसेस स्टार्ट होगा और यहां तक डीएनए कंप्लीट हुई, बट ये उल्टी डायरेक्शन में है भाई। यहां पर आपने आरएनए प्राइमर लगाया डीएनए के रेप्लिकेशन को इनिशिएट करने के लिए, और इसने यहां पर आकर इस प्रोसेस को खत्म कर दिया, लेकिन पीछे का डीएनए तो उसके बाद खुला है भाई, यहां तक का डीएनए तो उसके बाद खुला है। तो इसका क्या करें, इसका दोबारा से एक प्राइमर लगाना पड़ेगा दोस्त, यहां से यहां तक का तो इसने प्राइमर लगा दिया, अब यहां से यहां तक का एक और प्राइमर इसको लगाना पड़ेगा, ठीक है भाई, यहां से यहां तक का इसको और एक प्राइमर लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां क्या हो रही है, चीजें फ्रेगमेंट में बन रही हैं। इन फ्रेगमेंट्स को हम लोग क्या कहते हैं, ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कहते हैं। इन फ्रेगमेंट्स को हम लोग क्या कहते हैं?
ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कहते हैं। और एंड में हमें क्या करना पड़ता है, ये डीएनए तो कंटिन्यूअस है और ये डीएनए जो बन रहा है ये तो आपका नॉन कंटिन्यूअस बन रहा है, टुकड़ों में बन रहा है, तो इसको सील करना पड़ता है with the help of an enzyme, with the help of a glue, जिसको क्या कहा जाता है, डीएनए लाइगेज। तो ये भी पूरा एक टुकड़े में कन्वर्ट हो जाएगा, ये भी पूरा आपका सिंगल ही टुकड़ा बन जाएगा। And ultimately at the end of the day आपको क्या देखने को मिलेगा, आपने ऐसे स्टार्ट किया था अपने डीएनए को, ऐसे स्टार्ट किया था, इसके साथ भी एक नया स्ट्रैंड बन जाएगा, इसके साथ भी एक नया स्ट्रैंड बन जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, रिजल्ट हो जाएगा। कंप्लीट डीएनए रेप्लिकेशन यहां पर हो जाएगी। तो डीएनए की जब कॉपी होती है तो पूरे सेल का डीएनए एक साथ कॉपी होता है। और डीएनए कहां प्रेजेंट है, क्रोमोसोम के अंदर, जो कि न्यूक्लियस में पाया जाता है। तो ये सारा का सारा प्रोसेस कहां होता है, न्यूक्लियस में होता है। This is what, this is DNA replication. ये क्या है, ये डीएनए रेप्लिकेशन है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपकी बॉडी में काफी सारे जीन्स होते हैं, यानी डीएनए के टुकड़े होते हैं। आपको हर प्रोटीन की रिक्वायरमेंट हमेशा नहीं होती, आपको एक स्पेसिफिक प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है, राइट। तो आपको जिन जिन प्रोटीन्स की रिक्वायरमेंट है आप सिर्फ वो वो बनाओ, आप सारे क्यों बनाओगे। तो जब आपका आरएनए बनना होता है ना, तो वो प्रोसेस काफी अलग होता है, है ना। वहां पर सारा का सारा, जैसे यहां पर डीएनए रेप्लिकेट हुआ है, ऐसा नहीं होता। वहां पर क्या होता है, एक छोटा सा डीएनए का पार्ट जो है वो भी आपका रेप्लिकेट हो सकता है। तो यहाँ पे हमारा डीएनए जो बना था, इसका एक स्ट्रैंड ऐसा था, एक स्ट्रैंड आपका ऐसा था, राइट। अगर आप देखेंगे इसका, इसकी पोलैरिटी यहाँ पर फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम है, तो दूसरे वाले स्ट्रैंड की पोलैरिटी क्या हो जाएगी, अपोजिट हो जाएगी, five prime to three prime, उल्टे डायरेक्शन के अंदर, ठीक है। अब यहां पर समझ लीजिए आपका जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो यहां पर प्रेजेंट है, इतने पार्ट को ही आपको क्या करना है, ट्रांसक्राइब करना है। तो सबसे पहले तो दोनों स्ट्रैंड में से एक ही स्ट्रैंड जो है वही आपका ट्रांसक्राइब करेगा। दोनों स्ट्रैंड क्यों नहीं ट्रांसक्राइब करेंगे, समझ लो यहां पर सीक्वेंस लगा हुआ है ए टी जी सी, तो ए है तो यहां पर क्या हो जाएगा टी, टी है तो यहां पर क्या हो जाएगा ए, जी है तो यहां पे हो जाएगा सी, सी है तो यहां पे हो जाएगा जी। अब इसको जब आप कन्वर्ट करोगे इन द आरएनए, तो इसका आरएनए कैसा बनेगा, इसका आरएनए कैसे बनेगा, ए की जगह पे क्या आ जाएगा यू, टी की जगह पे क्या आ जाएगा ए, जी की जगह पे सी, सी की जगह पे जी। यहां पे क्या आ जाएगा, टी की जगह पे ए, ए की जगह पे यू, सी की जगह पे जी, जी की जगह पर सी। यानी दोनों स्ट्रैंड अगर अपना अपना आरएनए बनाते हैं तो ये भैया दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हो गए ना, ये तो बॉन्ड बना के बैठ जाएंगे, क्या करोगे, तो ये तो कॉम्प्लीमेंट्री हो गए।
तो ये तो कॉम्प्लीमेंट्री हो गए भैया, बॉन्ड बनाकर बैठ गए एक दूसरे के साथ। तो इसलिए एक ही स्ट्रैंड हमें लाना है जो कि या तो ये बने या ये बने, क्योंकि दोनों है भी डिफरेंट। आप इसको पढ़ोगे यूएसीजी, इसको आप पढ़ोगे एयूसीजी, एयूजीसी, ये अलग है। तो अगर आप दोनों स्ट्रैंड को ट्रांसक्राइब करा देते हो तो जो प्रोटीन बनेगा at the at the end of the day वो भी आपके डिफरेंट बनेंगे। तो हमें ना डिफरेंट प्रोटीन चाहिए, क्योंकि इससे हमारी बॉडी की मशीनरी कॉम्प्लेक्स हो जाएगी। यार एक ही डीएनए दो प्रोटीन बना रहा है, कैसे हो सकता है? तो हम अलॉट कर देंगे इनमें से कि एक ही स्ट्रैंड हमेशा क्या करेगा, ट्रांसक्राइब करेगा, जिसको हम टेम्पलेट स्ट्रैंड कहते हैं। और दूसरे वाले स्ट्रैंड का दिल ना दुखे इसलिए उसे क्या कह दिया, कोडिंग स्ट्रैंड, कि भाई तू कर रहा है कोडिंग, करता वो कुछ नहीं है। कोडिंग स्ट्रैंड सिर्फ नाम दे दिया उसका, यार तू भी कोई कम नहीं है भाई, और अभी जो है तेरी जरूरत नहीं है। किसी को मना करना होता है ना और उसको बुरा भी ना लग जाए, तो बीच की एक you know psychology हम लोग इंप्लीमेंट करते हैं, यार इसको मोटिवेट भी कर दो, और इसके बस का ये काम है नहीं यार, इससे हो नहीं पाएगा, अब ये कच्चा है इस काम के लिए, तो इसको मना भी करना है, तो इसको मोटिवेट कर दो कि भैया अगली बार आपसे कराएंगे, कराना नहीं है। तो यहां पर क्या है, जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है उसको बोला अरे भाई तेरा नाम कुछ भी हो, तेरा नाम टेम्पलेट हो, फेम्पलेट हो, पैम्पलेट हो, कर तो तू ही रहा है ना, you are getting the credit, तो तू खुश रह भाई। उसको सिर्फ नाम नाम दे दे कि भाई तू कोडिंग स्ट्रैंड है, तू कोडिंग कर रहा है, जबकि कर तू कुछ भी नहीं रहा। तो यहां पर क्या है, एक आपका पूरा का पूरा ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट बनती है। यानी इस जगह से अगर आप देखो तो क्या है, दो स्ट्रैंड आए, ये दो स्ट्रैंड है, एक ये वाला एक ये वाला, ठीक है। यहां पर क्या लगा रहता है, एक साइड में प्रमोटर लगा रहता है, एक साइड में क्या लगा रहता है, प्रमोटर, जहां से प्रोसेस स्टार्ट होगा, ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होगी। दूसरे साइड पर क्या लगा रहता है भैया, लाल कलर से ही बना देते हैं, दूसरे साइड पर लगा रहता है टर्मिनेटर, टर्मिनेटर जहां पे प्रोसेस खत्म होगी। और ये प्रोसेस कैसा होता है, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम, आपको पता है। तो अगर यहां से चीजें स्टार्ट हुई हैं तो यहां पे फाइव प्राइम से थ्री प्राइम आपका नया स्ट्रैंड बनेगा। तो ये क्या होना चाहिए, थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम होना चाहिए। ये अगर थ्री प्राइम है तो ये आपका five prime to three prime होना चाहिए, है ना। तो ये जो एक्चुअल में बना रहा है भैया आपका दूसरा आरएनए, है ना, ये जो डीएनए का एक्सटेंड है, ये जो आरएनए बना रहा है फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम है, इसे आप क्या बोलोगे, टेम्पलेट स्ट्रैंड। और दूसरा जो स्ट्रैंड है इसको आप क्या बोलोगे, कोडिंग स्ट्रैंड। तो कोडिंग स्ट्रैंड जो है किसका काम करता है, एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस का काम करता है। फ्रेम ऑफ रेफरेंस का काम कैसे करता है, आप क्या बोलते हो कि कोडिंग स्ट्रैंड के फाइव प्राइम पर प्रमोटर होता है और कोडिंग स्ट्रैंड के थ्री प्राइम पर टर्मिनेटर होता है। ये कोडिंग स्ट्रैंड से हमें पता लगता है कि भैया इसके फाइव प्राइम पर प्रमोटर है और इसके थ्री प्राइम पर टर्मिनेटर है। तो अगर आप प्रमोटर और टर्मिनेटर की पोजीशंस को चेंज कर दोगे तो कोडिंग और टेम्पलेट स्ट्रैंड भी चेंज हो जाएगा। आप यहां पे प्रमोटर लगाओगे अगर, तो फाइव प्राइम पे अगर प्रमोटर पाया जाएगा तो ये वाला कोडिंग स्ट्रैंड हो गया, नीचे वाला टेम्पलेट हो गया, तो अब ये बनाएगा आपका आरएनए। अब चीजें शफल हो गई। तो एक आपका कोडिंग स्ट्रैंड है, एक आपका टेम्पलेट स्ट्रैंड है। तो ये वाला जो स्ट्रैंड है ये सिलेक्ट हुआ है आपका क्या बनाने के लिए, आरएनए बनाने के लिए। अब ये कैसे आरएनए बनाएगा, दोनों स्ट्रैंड्स को अब कॉमन कलर से बना लेते हैं, मुझे सिर्फ ये चीज समझानी थी। अब दोनों स्ट्रैंड को हम लोग कॉमन कलर से बना लेते हैं। ये आपका स्ट्रैंड है, ये आपका खुल गया, ये आपका स्ट्रैंड है, ये आपका खुल गया। अब समझ लो नीचे वाला जो स्ट्रैंड है ये आपका टेम्पलेट है, जस्ट फॉर रेफरेंस, नीचे वाला स्ट्रैंड है ये आपका टेम्पलेट है। तो जब आपका ये प्रोसेस स्टार्ट होगा, इनिशियली जब ये प्रोसेस स्टार्ट होगा ट्रांसक्रिप्शन का, तो आपका यहां पर क्या आ जाएगा, इनिशिएशन फैक्टर आ जाएगा। इनिशिएशन फैक्टर आ जाएगा जिसे हम कहते हैं सिग्मा फैक्टर। और सिग्मा फैक्टर आपका क्या कराएगा, इनिशिएट कराएगा प्रोसेस को, एंड then आपका यहां पर क्या होता जाएगा, इलोंगेशन होती जाएगी और आपका आरएनए बनता चला जाएगा। और जब इस आरएनए को हमें फॉल कराना है, जब इस प्रोसेस को हमें टर्मिनेट कराना है, जब आपका टर्मिनेटर आ जाएगा तो क्या आ जाएगा, रो फैक्टर आ जाएगा। तो सिग्मा जो है इसको हम क्या कहते हैं, इनिशिएशन फैक्टर, इनिशिएशन फैक्टर। और ये जो है भैया इसको हम क्या कहते हैं, रो फैक्टर, इसको टर्मिनेशन फैक्टर कहते हैं। ठीक है, तो यहां पर डीएनए से डीएनए बनाने वाला जो एंजाइम है, डीएनए से डीएनए बन रहा है ना, तो डीएनए से डीएनए बनाने वाले एंजाइम को हम लोग क्या कहते हैं, DNA dependent DNA polymerase. DNA पे डिपेंड होकर डीएनए बना रहा है, डीएनए पॉलीमराइज कर रहा है। यहां पर डीएनए से आरएनए बन रहा है, तो यहां पर क्या बना, डीएनए डिपेंडेंट, डिपेंड तो अभी भी डीएनए पे ही है क्योंकि टेम्पलेट डीएनए का है, डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज बनाएगा आपका आरएनए, आरएनए पॉलीमरेज। तो ये जो आरएनए पॉलीमरेज है ना, ये पी फॉर पॉलीमरेज कहां बाइंड करता है, पी फॉर प्रमोटर पे बाइंड करता है। यहां पर आपका आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करेगा। अगर यहां पर आपका आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करेगा तो उसको एक इनिशिएशन फैक्टर चाहिए। अब आरएनए पॉलीमरेज ही तीनों काम कराएगा, इनिशिएशन भी, इलोंगेशन भी, टर्मिनेशन भी। लेकिन जब इसके पास इनिशियल सिग्मा फैक्टर आ जाएगा तो इसको पता लग जाएगा भाई शुरू करने का टाइम आ गया है। और जब इसके पास फाइनल रो फैक्टर आ जाएगा तो इसको पता लग जाएगा कि भैया टर्मिनेट करना है प्रोसेस को। आपके पास क्या आ जाएगा, एक आरएनए की ये जो स्ट्रिंग है ये क्या हो जाएगी, नीचे फिर गिर जाएगी, ये फॉल हो जाएगी, इट विल फॉल अपार्ट। ये जो आरएनए की स्ट्रिंग है इट विल फॉल अपार्ट. और जो आरएनए की स्ट्रिंग है ना, इसको फिर हमें क्या करना पड़ेगा, प्रोसेस करना पड़ेगा। आरएनए की जो स्ट्रिंग है इसको हमें क्या करना पड़ेगा, प्रोसेस करना पड़ेगा। तो इसकी प्रोसेसिंग किस टाइप की होती है, अगर आप देखें यूकैरियोट में दो तरीके के सीक्वेंसेस आपके पाए जा सकते हैं।
एक एक्सॉन एक इंट्रॉन। एक्सॉन मतलब जो कोडिंग सीक्वेंस होते हैं जो कि आगे चल के आपके किसी काम आएंगे, दिस इज एक्सॉन, है ना, दिस इज एक्सॉन। और बीच का ये जो है हरे कलर का बना देते हैं, ये आपका इंट्रॉन है, ये हरे कलर का बना देते हैं, ये आपका इंट्रॉन है। तो इस इंट्रॉन को हमें रिमूव करना होता है। तो ओवरऑल क्या करना है, ये हमारे पास H N R N A आया है, है ना, हेट्रोजीनियस न्यूक्लियर आरएनए। इसको जब हम बनाने की कोशिश करेंगे एमआरएनए, तो हमें क्या करनी पड़ेगी, इसकी प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी। प्रोसेसिंग के दौरान हम लोग तीन स्टेप लगाते हैं, एक आपका कैपिंग, एक कैप लगाएंगे, एक टेलिंग, टेल लगाएंगे, और एक स्प्लाइसिंग, जो आपके नॉन कोडिंग सेगमेंट्स हैं उनको हम लोग क्या करेंगे, रिमूव करेंगे। तो what happened over here is कि यहां पर देखिए क्या था आपका, ये जो आरएनए था कुछ ऐसा था, इसमें बीच बीच में कुछ हरे हरे सेगमेंट्स पाए जा रहे थे, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, अब यहां पर ये जो फाइव प्राइम एंड है, यहां पर हम लोग कैप लगा देते हैं किसकी, मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट की, है ना, मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट की। तो GTP is very common but it is MGTP, methyl group यहां पर एक्स्ट्रा लगा हुआ है। और जो थ्री प्राइम एंड है ना, इस पे हम 200 से 300 एडेनिन लगा देते हैं लगातार। इसे पॉली एडेनाइलेट टेल कहा जाता है, जिससे डिमार्केट हो जाए भाई इस साइड हमारी एम जी ट्रिपल पी है, इस साइड ट्रिपल ए है, इसके बीच में हमारा कहीं आरएनए का कंटेंट लाई करता है। और जो बीच के इंट्रॉन्स है इन्हें भी क्या कर दिया जाता है, रिमूव कर दिया जाता है। तो ओवरऑल क्या हो जाएगा दोस्त, ओवरऑल हमारा स्ट्रक्चर कुछ ऐसा हो जाएगा आफ्टर प्रोसेसिंग कि हमारे सिर्फ मेन मेन आपके एक्सॉन मॉलिक्यूल बचे हैं, ये आपका फाइव प्राइम है जिसपे आपका कैप लगी हुई है, थ्री प्राइम के ऊपर टेल लगी हुई है। अब ये जो है एमआरएनए ये तैयार है प्रोटीन सिंथेसिस में जाने के लिए, ये तैयार है प्रोटीन सिंथेसिस में जाने के लिए। अब आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है दोस्त कि आपका जो डीएनए है और आरएनए है ये तो दोनों के दोनों न्यूक्लिक एसिड है, तो इनकी भाषा एक जैसी है, या तो एटीजीसी या एयूजीसी। बट जो प्रोटीन है इसमें ट्वेंटी डिफरेंट टाइप के अमीनो एसिड्स हैं, तो ये जो है आपके न्यूक्लिक एसिड की भाषा से एकदम अलग है, इनकी भाषा न्यूक्लिक एसिड से मिलती जुलती नहीं है। तो अभी तक तो न्यूक्लियस के अंदर डीएनए रेप्लिकेशन और ट्रांसक्रिप्शन हुआ। अब एमआरएनए को अगर आपको कन्वर्ट करना है प्रोटीन में तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसे भैया साइटोप्लाज्म में भेजना पड़ेगा। साइटोप्लाज्म में जब ये एमआरएनए जाएगा तो यहां पर इसको क्या मिलेंगी, यहां पर इसको मिलेंगी राइबोसोम की यूनिट्स, राइबोसोम की छोटी यूनिट, राइबोसोम की बड़ी यूनिट, राइबोसोम की छोटी यूनिट, राइबोसोम की बड़ी यूनिट। <coughs> सॉरी, ठीक है, 5 प्राइम टू 3 प्राइम। अब ये जो आरएनए है इसको पढ़ा जाएगा, किसके सीक्वेंस पे लिखा क्या है, इसके नाइट्रोजनस बेसिस का जो सीक्वेंस है उसको डिकोड करने के लिए हमारे पास क्या है, जेनेटिक कोड है। जेनेटिक कोड क्या है भैया, एक ट्रिपलेट है, यानी हमें बताएगा कि इनिशियली अगर लिखा हुआ है ए यू जी, यानी ये कहना चाह रहा है कि मिथियोनिन नाम का अमीनो एसिड लेकर के आइए। अगर लिखा हुआ है यू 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 तो ये हमें बताएगा फिनाइल एलेनिन नाम का अमीनो एसिड लेकर आइए। जैसे जैसे यहां पर चीजें लिखी रहेंगी उस हिसाब से टीआरएनए नए नए अमीनो एसिड पकड़ के लाता रहेगा एंड अल्टीमेटली ये जो आपका एमआरएनए है किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, आपका एक प्रोटीन में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये प्रोटीन क्या है, आपका वर्क हॉर्स है। प्रोटीन क्या है, ये आपका वर्क हॉर्स है, ये आपकी बॉडी के अंदर सारे के सारे काम कर देगा, ये आपकी बॉडी के अंदर सारे के सारे काम कर देगा। अब आप देखो यहां पर जब ट्रांसक्रिप्शन हो रही है इस लेवल से लेकर के और प्रोटीन बनने तक के लेवल तक काफी चीजें हो रही हैं। यहां पर आपकी प्रोसेसिंग चल रही है, यहां पर आपका आरएनए ट्रांसफर हो रहा है to the cytosol, to the cytoplasm. इन सारे प्रोसेसेस के दौरान यहां रेगुलेशन हो सकती है, इन प्रोसेसेस को कंट्रोल किया जा सकता है। This is the whole central dogma in the most simplistic way possible, in the most simple way possible. और हमने कितनी स्लाइड्स को यूज किया है अभी तक, आप देख लीजिए, हमने सिर्फ 5 स्लाइड्स को यूज किया है, अराउंड 6 स्लाइड्स को। And we learned about literally everything except human genome project which is totally theoretical, सिर्फ नंबर्स हैं उसके अंदर, एंड डीएनए फिंगरप्रिंटिंग जो मैं आपको आखिर में थोड़ा सा समझाऊंगा with the help of an NCERT diagram. When it comes to crux of the crux, अगर आप एक एक चीज लिखने पे आते हैं दोस्त, तो आपको सबसे पहले यह पता लग गया कि हमने कैसे प्रूव किया कि DNA is the genetic material. फिर हमने डीएनए के स्ट्रक्चर को देखा, डीएनए के स्ट्रक्चर को देखने के बाद हमने डबल हेलिकल मॉडल को समझा, फिर हमने देखा कि डीएनए रेप्लिकेशन सेमी कंजर्वेटिव क्यों है, फिर हमने देखा डीएनए रेप्लिकेशन और ट्रांसक्रिप्शन क्या है, फिर हमने देखा कि ट्रांसलेशन क्या है और जेनेटिक कोड कैसे काम करते हैं। और अब हम क्या करेंगे, अब हम थोड़ी सी अपनी किताब में चलेंगे और एक एक चीज को डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, कुछ चीजें जो हम पढ़ चुके हैं उनमें बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे दोस्त, है ना, उनको हम लोग डायरेक्टली छोड़ देंगे। देखो सबसे पहले डीएनए जो है किन्होंने आइडेंटिफाई किया था, आपका फ्रेडरिक मिस्चर साहब ने। न्यूक्लियाई ऑफ पस सेल को इन्होंने यूज किया था और इन्होंने इसे न्यूक्लिन नाम दिया था। लेकिन बाद में अल्टमान साहब आए जिन्होंने कहा कि भैया इसमें एक एसिडिक पार्ट भी है तो इसका नाम क्या रख दो आप, न्यूक्लिन ना रख करके न्यूक्लिक एसिड रख दो। DNA is the genetic material ये बताने के लिए पहला जो एक्सपेरिमेंट हुआ 1928 में ग्रिफिथ साहब ने किया, जहां पर इन्होंने एस स्ट्रेन और आर स्ट्रेन लिए स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया के। ठीक है, जब इन्होंने आर स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया डाला बैक्टीरिया पे, सॉरी माइस पे, तो वो नहीं मरा। एस स्ट्रेन डाला तो वो मर गया, हीट किल एस स्ट्रेन डाला तो भी नहीं मरा। लेकिन जब दोनों का मिक्सचर किया, हीट किल एस स्ट्रेन का और आर स्ट्रेन का, जो कि दोनों ही नॉन वायरुलेंट थे, तब आपका माइस जो है वो मर गया। तो इन्हें कुछ दिक्कत दिखाई दी, तो इन्होंने कहा कि कुछ तो ऐसा है जो कि आर स्ट्रेन को कन्वर्ट कर देता है एस स्ट्रेन के अंदर, और इन्होंने उस मटेरियल को कहा ट्रांसफॉर्मेशन प्रिंसिपल या जेनेटिक मटेरियल, बट बताया नहीं कि वो डीएनए है, आरएनए है या है प्रोटीन। तो इसके लिए आए हमारे साइंटिस्ट एवरी, मैक्लियोड एंड मैककार्टी। इन्होंने आपका बताया कि भैया ये जो मटेरियल है ये डीएनए है, क्योंकि जब हम डीएनए को एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में जाने से रोक लेते हैं तो ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होती, यानी ट्रांसफॉर्मेशन डीएनए की वजह से ही हो रही थी। जब डीएनए डाला तो कोई ट्रांसफॉर्मेशन नहीं थी, यानी DNA is the genetic material. But फिर भी साइंटिस्ट जो है इस बात से खुश नहीं थे, इस बात को नहीं मान रहे थे, तो उन्होंने बोला कोई बात नहीं, एक और एक्सपेरिमेंट दे देते हैं। तो इन्होंने हर्शी एंड चेज का एक्सपेरिमेंट जो है इसको करेक्ट माना। हर्शी एंड चेज ने एस थर्टी फाइव यूज किया इन द प्रोटीन पार्ट, और इन्होंने एस थर्टी टू का इस्तेमाल किया इन द डीएनए पार्ट, और इन्होंने देखा कि क्या ऐसी चीज है जो कि बैक्टीरिया के अंदर घुसती है फ्रॉम वायरस और उस बैक्टीरिया को क्या करती है, बीमार करती है। तो इन्होंने देखा मेरे भाई कि आपका <coughs> डीएनए जो है वो बैक्टीरिया के अंदर जा रहा है, रेडियो लेबल्ड प्रोटीन बैक्टीरिया के अंदर जाता ही नहीं है, यानी DNA is the genetic material. अब अगर आप देखोगे तो डीएनए बनता किस चीज से है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसाइड नहीं न्यूक्लियोटाइड। और डीएनए की लेंथ डिपेंड करती है कि एक ऑर्गेनिज्म में कितने नंबर ऑफ नाइट्रोजनस बेसिस है या बेस पेयर है। तो एनसीईआरटी में चार एग्जांपल दिए हुए हैं। बैक्टीरिया आपका जो यहां पर फाइव है, फाइव वन सेवेंटी फोर, इसमें फाइव थ्री एट सिक्स न्यूक्लियोटाइड है। बैक्टीरियोफेज लैम्डा में अड़तालीस हजार पांच सौ दो बेस पेयर है। एस्चेरिचिया कोलाई में four point six into ten raise to the power six base pair है, और हमारे अंदर हैप्लॉइड जीनोम के अंदर three point three into ten raise to the power <coughs> sorry पानी पी के आता हूं, ten raise to the power nine base pair है, है ना। ये बात आपको देखनी है। चलो भाई कहां पे थे? So we have seen the numbers, है ना। अगर आप डिप्लॉयड कंटेंट देखोगे तो इस बेस पेयर को आप कितने में कन्वर्ट कर सकते हो, बेसिस में कन्वर्ट कर सकते हो। यार अगर मैं बोल रहा हूं मेरे पास छह जोड़ी जूते हैं, तो मैं अगर इंडिविजुअली गिनूंगा तो मैं ये भी बोल सकता हूं ना कि मेरे पास बारह सिंगल सिंगल जूते हैं। तो अगर it is three point three into ten raise to the power nine base pair, it could be six point six into ten raise to the power nine bases also ना। कोई महाभारत थोड़ी है इसमें।
सॉरी, तो जो आपकी पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन बनती है वो कैसे बनती है? न्यूक्लियोटाइड तीन चीजों से बनता है, नाइट्रोजनस बेस, शुगर, फॉस्फेट, ये हम देख चुके हैं। न्यूक्लियोसाइड में सिर्फ नाइट्रोजनस बेस और शुगर है, न्यूक्लियोटाइड में आपका क्या आ जाता है? फॉस्फेट भी आ जाती है, जिनको जोड़ने के लिए फॉस्फोएस्टर बॉन्ड और एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड इंपॉर्टेंट है। आपका स्ट्रक्चर किन्होंने दिया है डीएनए का? आपका वॉटसन एंड क्रिक ने, और इन्होंने डेटा किसका यूज किया था? एक्सरे डिफ्रैक्शन डेटा विल्किंस और फ्रैंकलिन का। एरविन चारगाफ साहब ने भी अपने रूल बताए और ये कहा कि भैया एडेनिन हमेशा टी से बाइंड करेगा, सी हमेशा जी से बाइंड करेगा, तो एडेनिन और थाइमिन का कंटेंट हमेशा सेम रहेगा, रेशियो सेम रहेगा। करके देख लो भैया, समझ लो एक स्ट्रैंड है डीएनए का, इसमें लिखा हुआ है A T G C A T A T A G, ठीक है। अब देखो दूसरे स्ट्रैंड में क्या आएगा, ए के बगल में क्या आएगा टी, टी के बगल में आएगा ए, जी के बगल में C, G T A T A T C, यह आएगा। अब देखो टोटल नंबर ऑफ ए कितने हुए, यहां पर देखो ए है तो उतना ही टी, टी है उतना ही ए, ए है उतना ही टी, टी है उतना ही ए, ए है उतना ही टी, टी है उतना ही ए, ए है उतना ही टी। सी और जी के केसेस में देख लो, सी है उतना ही जी, सी है उतना ही जी, जी है उतना ही सी। तो करेक्ट है ना, जितना ए होगा उतना ही तो टी होंगे पड़ोसी के पास, और जितना सी है उतना ही जी होंगे, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला, इन्होंने क्या बोला, जितने ए है उतने टी, जितने जी है उतने सी, और ये एक दूसरे से हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े होते हैं। ए और टी के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड है, सी और जी के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड है, ठीक है। ये जो डीएनए की हेलिक्स होती है राइट हैंडेड होती है, जब मैंने डीएनए का स्ट्रक्चर बनाया था उस जगह पे आप लिख सकते हो। और 10 बेस पेयर होते हैं एक टर्न में, एक टर्न का साइज क्या था 34 एंगस्ट्रॉम। तो अगर आप दो नाइट्रोजनस बेस पेयर के बीच का डिस्टेंस निकालते हैं तो क्या हो जाएगा 34 angstrom by 10, that is 3.4 angstrom और 0.34 नैनोमीटर। ये जो है नाइट्रोजनस बेस एक दूसरे के ऊपर स्टैक भी होते हैं। जैसे जब हमने डीएनए का स्ट्रक्चर बनाया था इस प्रकार से, तो ये जो नाइट्रोजनस बेस है ये एक दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड से तो जुड़े हैं, ये यहां भी एक दूसरे के ऊपर क्या हो रहे हैं, स्टैक हो रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर चिपक रहे हैं। This is called as stacking energy. ये भी नाइट्रोजनस बेस को एक दूसरे के ऊपर यू नो क्या करके रखते हैं, खड़ा करके बरकरार रखते हैं। अब देखो यार डीएनए की पैकेजिंग कैसे होती है, ये टॉपिक हमने गलती से स्किप कर दिया। डीएनए की पैकेजिंग कैसे होती है, अगर आप डीएनए की लेंथ निकालो एक सेल के अंदर, हर सेल के अंदर 6.6 into ten raise to the power 9 bases पाए जाएंगे ह्यूमन के सेल के अंदर, मानते हो? और हर नाइट्रोजनस बेस की दूसरे नाइट्रोजनस बेस से दूरी कितनी है, 3.4 एंगस्ट्रॉम है। तो कैलकुलेट कर लोगे टोटल डीएनए की लेंथ 3.4 angstrom into 6.6 into ten raise to the power 9 base pair.
टोटल लेंथ निकल कर आती है दो मीटर और आपका सेल कितना है? दस माइक्रोमीटर, बीस माइक्रोमीटर, पचास माइक्रोमीटर, सौ माइक्रोमीटर। सौ माइक्रोमीटर का सेल जो आपको ठीक से दिखाई भी नहीं देता, उसके अंदर 2.2 मीटर की रस्सी कैसे पैक कर रखी है भाई? डीएनए जो है इसमें कुछ खास चीज है। डीएनए जो है ये होता है आपका नेगेटिव। क्यों? क्योंकि डीएनए के पास क्या है? फॉस्फेट, एंड फॉस्फेट क्या देता है इसको? नेगेटिव चार्ज देता है। तो ये क्या करता है प्रोकैरियोट के अंदर, ये जो नेगेटिवली चार्ज डीएनए है ये कुछ पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन्स को पकड़ता है और अच्छे तरीके से लूप्स की फॉर्मेट में अरेंज हो जाता है। यूकैरियोट में सिस्टम थोड़ा और कॉम्प्लेक्स है। ये जो डीएनए है नेगेटिव, ये पॉजिटिवली चार्ज अमीनो एसिड्स को ढूंढता है। ऐसे प्रोटीन जिनमें पॉजिटिवली चार्ज अमीनो एसिड यानी बेसिक अमीनो एसिड ज्यादा है, जिनमें NH3 पॉजिटिव नाम के ग्रुप्स ज्यादा हैं, that is lysine and arginine. तो लाइसिन एंड आर्जिनिन पॉजिटिव है और डीएनए आपकी क्या है? नेगेटिव है। तो ये जो आपके कुछ प्रोटीन्स है ना, इन्हें हिस्टोन प्रोटीन्स कहा जाता है और ये ऑक्टामर बनाते हैं। ऑक्टामर मतलब आठ यूनिट बना लेते हैं। तो यहां पर दो यूनिट होती है एच टू ए हिस्टोन की, एच टू बी हिस्टोन की, एच थ्री हिस्टोन की दो, एच फोर हिस्टोन की दो। टोटल आपकी कितनी हो जाती है? आठ यूनिट्स हो जाती है। ये आठ यूनिट का एक मोटा सा गोला बनता है जिसे हम क्या कहते हैं? हिस्टोन ऑक्टामर, और इसके अराउंड 200 बेस पेयर का डीएनए क्या है आपका लिपट जाता है। इसके ऊपर पॉजिटिवली चार्ज हिस्टोन के ऊपर नेगेटिवली चार्ज डीएनए आपका रैप हो जाता है। ठीक है, तो ऐसे स्ट्रक्चर को हम बीड ऑन स्ट्रिंग बोलते हैं क्योंकि एक के बाद एक आपका न्यूक्लियोसोम ऐसे प्रेजेंट है और यहां पर डीएनए क्या हुआ आपका लिपटा हुआ है इसके ऊपर। तो ऐसा लगता है कि धागे में किसी ने मोती पिरोए हुए हो, तो इसे बीड ऑन स्ट्रिंग स्ट्रक्चर कहा जाता है। ठीक है, बीड ऑन स्ट्रिंग स्ट्रक्चर कहा जाता है, जहां पर आपका ये जो हिस्टोन मॉलिक्यूल है, ये जो न्यूक्लियोसोम है वो आपका बीड जैसा दिखाई देता है और ये जो डीएनए जो है, है ना, ये जो क्रोमेटिन फाइबर जो है ये आपका एक धागे की तरह दिखाई देता है। तो इनिशियल लेवल पे तो इतनी पैकेजिंग बहुत है, लेकिन जब आप हायर लेवल पे जाते हो, जब आपका क्रोमोसोम बनाने का टाइम आता है, तो एनएचसी प्रोटीन यानी नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन इसको और पैक कर देते हैं। यानी इनिशियली तो हिस्टोन प्रोटीन आकर डीएनए के साथ साथ बाइंड कर रहे हैं, बाद में नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स भी इसके साथ बाइंड करने लगते हैं और डीप पैकेजिंग आपकी यहां पर हो जाती है। दो प्रकार के रीजन हमें क्रोमोसोम में देखने को मिलते हैं, यूक्रोमेटिन और हेटेरोक्रोमेटिन। अगर आप यहां पर देखेंगे, एक क्रोमोसोम अगर हम लोग बना ले, अगर आप यहां पर देखेंगे तो आपका सेंट्रोमेयर के पास यहां पर आपका डीएनए थोड़ा टाइटली पैक्ड होता है और एंड में भी, और बीच में आपका खुला खुला रहता है।
है ना। तो ये वाला जो रीजन है इसे हम क्या कहते हैं, हेटेरोक्रोमेटिन, और ये वाला जो रीजन है इसे हम क्या कहते हैं, यूक्रोमेटिन। तो जो यूक्रोमेटिन है ढीला ढीला है, तो यहां पर आपके प्रोटीन्स के बाइंड करने की जगह ज्यादा है, तो यहां पर ट्रांसक्रिप्शन करना आसान रहता है। So they are transcriptionally active, they are active regions. But यहां पर आपके प्रोटीन का बाइंड करना इज वेरी डिफिकल्ट, तो ये जगह जो है ये ट्रांसक्रिप्शनली इनएक्टिव होती है। ये थोड़ी डार्क दिखती है, ये थोड़ी लाइट दिखती है। यानी हेटेरोक्रोमेटिन इज डेंसली स्टेन्ड, है ना, डेंस दिखाई दे रही है कोनों में, और ये इनएक्टिव है, जबकि यूक्रोमेटिन इज लाइटली स्टेन्ड और ये आपकी एक्टिव होती है। ठीक है, अगर आप देखेंगे आरएनए को, तो आरएनए क्या है, थोड़ा सा अनस्टेबल है क्योंकि इसके पास एक एक्स्ट्रा ऑक्सीजन है, तो आरएनए कंपैरेटिवली अनस्टेबल होने के कारण ज्यादा जल्दी म्यूटेट करता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि डीएनए और आरएनए में से बेटर जेनेटिक मटेरियल कौन सा है, तो DNA is genetic material in 99.99% of the organisms by default. Why? Because it has got some better stability features. तो stability is the prime concern, उसके बाद आती हैं सारी की सारी चीजें, राइट। तो जब वॉटसन एंड क्रिक साहब ने डीएनए के स्ट्रक्चर को इल्यूसिडेट किया तो ये भी पता लगाया जाने की कोशिश करी जाने लगी कि ये रेप्लिकेट कैसे करेगा। तो सेमी कंजर्वेटिव मॉडल सामने आया। मेसेल्सन एंड स्टाल ने ई कोलाई के ऊपर रिसर्च करी 1958 में, और इन्होंने पाया कि 20 मिनट बाद जैसे जैसे ई कोलाई आपका डिवाइड करता रहता है, वो आपका आधा डीएनए ही फ्रेश बनाता है, आधा आपका टेम्पलेट स्ट्रैंड पेरेंट से ही लेता है। सेम एक्सपेरिमेंट आपका टेलर और उसके कोलीग्स ने किया वीसिया फाबा के ऊपर, एंड यहां पर इन्होंने प्रूव किया कि जेनेटिक मटेरियल जो है, जो डीएनए है, वो सेमी कंजर्वेटिवली आपका रेप्लिकेट करता है। आपको जब रेप्लिकेशन करना है तो आपको नए नए न्यूक्लियोटाइड्स ऐड करने पड़ेंगे। जो न्यूक्लियोटाइड्स आते हैं ट्राइफॉस्फेट के फॉर्म में आते हैं, जैसे एटीपी, जीटीपी, सीटीपी, टीटीपी। क्यों? क्योंकि इनके एंड के जो दो फॉस्फेट मॉलिक्यूल्स हैं टूट करके एनर्जी प्रोवाइड करेंगे, और जो आपका न्यूक्लियोटाइड बचेगा एक फॉस्फेट के साथ वो सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल का काम करेगा, वो स्ट्रैंड में ऐड हो जाएगा। तो आपका डीएनए जो है वो धीरे धीरे खुलता रहता है, और आपका जब रेप्लिकेशन स्टार्ट होती है, रैंडम किसी पॉइंट से स्टार्ट नहीं होती, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन करके एक पॉइंट होता है जहां पे बकायदा सारी के सारे एंजाइम्स आकर के मशीनरी एस्टेब्लिश करते हैं, वहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है। तो एक रेप्लिकेशन फोर्क बनती है, वाई शेप का आपका कांटा बनता है, जो हमने बनाकर भी देखा था। ठीक है, तो इसमें आप देखेंगे कि डीएनए रेप्लिकेशन सिर्फ 5 prime to 3 prime and पर होती है, तो एक स्ट्रैंड तो आपका कंटिन्यूअसली रेप्लिकेट करता रहेगा, जहां जहां स्ट्रैंड खुल रहा है वो उसी डायरेक्शन में जा रहा है। हमने बनाया था कि ये जो डीएनए है ये जिस साइड में खुल रहा है उसी साइड में एक स्ट्रैंड कंटिन्यू रहेगा। अब यहाँ पे पहले इतना ही खुला था, फिर इतना ही खुला था, तो ये क्या बन जाएंगे, आपके छोटे छोटे टुकड़े बन जाएंगे जिन्हें ओकाजाकी फ्रेगमेंट कहा जाता है। And this is called as lagging strand, क्योंकि ये थोड़ा पीछे चल रहा है, थोड़ा धीरे चल रहा है, ठीक है। तो एस फेज के अंदर ये प्रोसेस होता है आपका डीएनए रेप्लिकेशन का, और आपको अच्छे तरीके से पता है कि आपका ओकाजाकी फ्रेगमेंट जो है इन्हें जोड़ने के लिए किसका सहारा लिया जाता है, डीएनए लाइगेज का सहारा लिया जाता है, ठीक है। अब ये था आपका डीएनए रेप्लिकेशन। जेनेटिक कोड पे थोड़ा बाद में आएंगे, पहले हम थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस को और ट्रांसलेशन प्रोसेस को, तब जाके जेनेटिक कोड समझ में आएगा। अब देखो यहां पे एंजाइम कौन कौन से हैं। इनिशिएटर प्रोटीन जो कि ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन पर बाइंड करेगा और रेप्लिकेशन प्रोसेस को इनिशिएट करेगा, इसीलिए इसका नाम इनिशिएटर प्रोटीन रखा, याद करने की जरूरत नहीं है। डीएनए हेलिकेज, नाम क्या है, हेलिकेज, तो ये हेलिक्स पर अटैक करेगा और हेलिक्स को खोलेगा, यानी इसे अनवाइंड करेगा, इसीलिए इसे डीएनए अनवाइंडेज भी कहा जाता है, जिसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन, जिसे एसएसबी प्रोटीन कहा जाता है, ये क्या करता है मेरे दोस्त, ये आपका जो स्ट्रैंड सेपरेट हुए हैं इनको सेपरेटेड ही रहने में हेल्प करता है, दोबारा इनकी कॉइलिंग को प्रिवेंट करता है। डीएनए प्राइमेज, अब आपको पता है कि डीएनए खुद से रेप्लिकेशन स्टार्ट नहीं करता, तो इसको एक आरएनए प्राइमर की जरूरत पड़ती है जो कि थ्री प्राइम ओएच प्रोवाइड करता है। इसके ऊपर नए आपके you know, uh, जो न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल्स है वो ऐड होते रहते हैं, so that primer is important, तो इसे आरएनए प्राइमेज लिखो तो ये ज्यादा बेटर आपका रहेगा। DNA polymerase three is the main enzyme, DNA dependent DNA polymerase इसे कहा जाता है, जो डीएनए से डीएनए बनाएगा। जबकि डीएनए पॉलीमरेज वन जो है ये आपके प्राइमर जो आपने यूज किए थे आरएनए उसको रिमूव करेगा और उसकी जगह डीएनए मॉलिक्यूल को एंड में लगा देगा। और डीएनए लाइगेज जो कि ग्लू का काम करता है ये क्या करेगा, ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स को जोड़ देगा। These are all the enzymes responsible for the DNA replication process. When it comes to transcription, आपको पता है कि दोनों के दोनों जो डीएनए स्ट्रैंड है ये कॉपी नहीं किए जा सकते ट्रांसक्रिप्शन में। क्यों? क्योंकि दोनों स्ट्रैंड जो है उनकी कोडिंग डिफरेंट है, कॉम्प्लीमेंट्री है बट डिफरेंट है। अब अगर आप दोनों स्ट्रैंड को रेप्लिकेट करा चुके हो और उनको आप ट्रांसक्राइब भी कराने की सोचोगे तो सेम सेम आपके कॉम्प्लीमेंट्री रिजल्ट मिलेंगे, वो साथ में बाइंड कर जाएंगे और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए किसी काम का नहीं रहता, सिंगल स्ट्रैंड में ही हमें आरएनए चाहिए रहता है। तो ये आपके क्या करेंगे, प्रोटीन ही नहीं बना पाएंगे अगर आपका डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना तो। तो पहले तो दोनों चीजों को हम लोग, दोनों स्ट्रैंड्स को हम लोग ट्रांसक्राइब नहीं कराएंगे, जिससे कि ये गड़बड़ी ना हो। सेकेंडली, टू डिफरेंट प्रोटीन्स यहां पर बनेंगे क्योंकि दोनों के दोनों जो स्ट्रैंड है वो कोड कर रहे हैं और डिफरेंट प्रोटीन के लिए कोड कर रहे हैं। एक ही डीएनए दो प्रोटीन बनाए, it doesn't make any sense, इसलिए एक ही आपका जो टेम्पलेट है वो बरकरार रखा जाता है। तो टेम्पलेट कैसे डिसाइड करेंगे हम? एक जो आपकी ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट है इसमें तीन चीजें हैं, प्रमोटर जहां पे पॉलीमरेज बाइंड करेगा, जहां से प्रोसेस स्टार्ट होगा, स्ट्रक्चरल जीन जिसको हमें ट्रांसक्राइब करना है, डीएनए का वो टुकड़ा जिसे ट्रांसक्राइब करना है, एंड टर्मिनेटर जहां पे प्रोसेस खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पर दो स्ट्रैंड होते हैं आपका, एक टेम्पलेट स्ट्रैंड, एक आपका कोडिंग स्ट्रैंड। कोडिंग स्ट्रैंड वो होता है जिसको हमने फ्रेम ऑफ रेफरेंस माना है। फ्रेम ऑफ रेफरेंस कैसे माना है? कोडिंग स्ट्रैंड के फाइव प्राइम पर प्रमोटर रहेगा और कोडिंग स्ट्रैंड के थ्री प्राइम पर आपका क्या रहेगा? टर्मिनेटर। तो जिस स्ट्रैंड के फाइव प्राइम पर प्रमोटर है, थ्री प्राइम पर टर्मिनेटर, वो है आपका कोडिंग स्ट्रैंड। दूसरा टेम्पलेट स्ट्रैंड है, ये क्या करेगा? ये आपका आरएनए में कन्वर्ट हो जाएगा। ये आपका आगे चल के क्या बना लेगा? आरएनए बना लेगा। मैं देखता हूं मैंने डायग्राम ऐड किया है या नहीं, नहीं किया, कोई बात नहीं, but we have already seen the transcription process via handmade diagrams. अब क्या होगा कि यहां पर जो प्रमोटर है ये कहां पाया जाएगा? फाइव प्राइम एंड पर पाया जाएगा ऑफ द कोडिंग स्ट्रैंड, है ना। और ये जो प्रमोटर है इसी पर क्या है, पॉलीमरेज बाइंड होता है, तो यहीं से आपकी प्रोसेस की <coughs> शुरुआत होगी। टर्मिनेटर आपका थ्री प्राइम एंड पर पाया जाता है ऑफ द कोडिंग स्ट्रैंड, और प्रोसेस को टर्मिनेट करने के लिए रो फैक्टर की जरूरत होती है, जबकि इसे स्टार्ट करने के लिए किस फैक्टर की जरूरत थी? आपके सिग्मा फैक्टर की जरूरत थी। ठीक है, अब ये जो सिस्ट्रॉन है, सिस्ट्रॉन क्या होता है? सिस्ट्रॉन मतलब एक ऐसा डीएनए का सेगमेंट जो कि प्रोटीन बना रहा है, यानी जो कोडिंग पार्ट है डीएनए का, दैट इज सिस्ट्रॉन। अब ये अरेंजमेंट डिफरेंट होती है। आपको मैंने बताया था इन यूकैरियोट यानी इन कॉम्प्लेक्स एनिमल्स आपका जो आरएनए बना है इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट भी है जो कि कोडिंग है, और कुछ नॉन इंपॉर्टेंट पार्ट भी है, और इसमें कुछ नॉन इंपॉर्टेंट पार्ट भी है। जैसे इस वाले को हम लोगों ने क्या बोल दिया, काले वाले को इंट्रॉन बोल दिया, काले वाले को क्या बोल दिया, इंट्रॉन बोल दिया। और यहां पर ये जो रेड वाला है इसको क्या बोल दिया, एक्सॉन बोल दिया, इसे एक्सॉन बोल दिया। तो एक बार में सिर्फ एक ही जो आपका जीन है वो एक्सप्रेस करता है, यानी एक प्रमोटर है अगर यहां पर तो सिर्फ इसी एक्सॉन की ट्रांसक्रिप्शन कराएगा, एक प्रमोटर है यहां पर तो वो सिर्फ इसी एक्सॉन की ट्रांसक्रिप्शन कराएगा, यानी एक स्विच से एक बल्ब जलता है, इसे हम कहते हैं मोनोसिस्ट्रॉनिक अरेंजमेंट, जो आपका यूकैरियोट में देखने को मिलता है। बट प्रोकैरियोट में क्या होता है, प्रोकैरियोट में आपके एक्सॉन्स ही एक्सॉन्स पाए जाते हैं, स्प्लिट जीन अरेंजमेंट नहीं होती, एक्सॉन ही एक्सॉन है। तो यहां पे एक जो स्विच है इससे मल्टीपल बल्ब्स आपके जल सकते हैं, जैसे दिवाली की लड़ी जल जाती है तो इसे हम क्या कहते हैं, पॉलीसिस्ट्रॉनिक कहते हैं। यानी पॉली मतलब बहुत सारे सिस्ट्रॉन्स एक साथ आपके क्या हो गए, कन्वर्ट हो गए इन अ पॉलीपेप्टाइड। तो स्प्लिट जीन अरेंजमेंट है, यानी एक बार आपका coding segment, non coding segment, coding segment, non coding segment, ये किसमें देखने को मिलता है, ये आपका यूकैरियोट में देखने को मिलता है। ठीक है, यूकैरियोट में देखने को आपको ये चीज मिलती है। तो इसको प्रोसेस करना बहुत जरूरी है। ठीक है, तो हम प्रोसेस कैसे करते हैं इसको, ये आपको देखना पड़ेगा। प्रोसेस कैसे करते हैं मेरे भाई, डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज जो है ये ट्रांसक्रिप्शन कराएगा। सबसे पहले ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएट होगी, क्या आएगा वहां पर, आपके प्रमोटर के पास सिग्मा फैक्टर आ जाएगा और आरएनए पॉलीमरेज बाइंड कर जाएगा। ठीक है, देन क्या होगी, इलोंगेशन होगी, यानी आपके राइबोन्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट्स आएंगे जो कि आपका पूरा आरएनए का स्टैंड तैयार कर लेंगे। देन टर्मिनेशन कैसे होगी, आपका रो फैक्टर आएगा और आपका जितना आरएनए बना होगा वो आपका डीएनए से अलग हो जाएगा। अब क्या करना है हमें, ये जो आरएनए बना है, जो यूकैरियोट्स के अंदर जो आरएनए बना है, ये आपका क्या कर रहा है, इंट्रॉन्स भी कैरी कर रहा है, तो इनको रिमूव करना पड़ेगा। तो यहां पर क्या है, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल प्रोसेसिंग होती है, यानी ट्रांसक्रिप्शन के बाद भी हमें काफी चीजें करनी पड़ती हैं। पहला तो कैपिंग, कि हम कैप लगा देंगे, तो फाइव प्राइम एंड जो है आपका, आपके एच एन आर एन ए का, वहां पे मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट लग जाता है, यानी एम जी ट्रिपल पी लग जाता है, जिसकी हमने बात करी थी। अगर आप देखें तो थ्री प्राइम एंड पर टेलिंग हो जाती है, एडिनाइलेट यानी दो सौ से तीन सौ एडेनिन लग जाते हैं थ्री प्राइम एंड के ऊपर। ठीक है, और स्प्लाइसिंग यानी बीच के जो इंट्रॉन्स हैं वो आपके क्या हो जाते हैं, रिमूव हो जाते हैं, बीच के इंट्रॉन्स जो है रिमूव हो जाते हैं, स्प्लाइसोसोम बन जाता है। एंड अल्टीमेटली जो भी पार्ट बिना काम का रहता है, इंट्रॉन रहता है, उसको हम लोग क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। तो एच एन आर एन ए जो है इसमें कैपिंग, टेलिंग और स्प्लाइसिंग के बाद इसे एम आर एन ए कहा जाता है और इसे ट्रांसलेशन के लिए भेज दिया जाता है। नाउ यूकैरियोट के अंदर एक और कॉम्प्लेक्सिटी है। पहली कॉम्प्लेक्सिटी कि इसमें इंट्रॉन्स होते हैं तो इसकी प्रोसेसिंग अच्छी खासी करनी पड़ती है। दूसरी कॉम्प्लेक्सिटी मल्टीपल टाइप ऑफ आपके क्या है, आरएनए पॉलीमरेज है। तो इसके लिए एक सिंपल सी ट्रिक मैंने बनाई थी, रैमेट, है ना। रैमेट में देखो आपके कैपिटल वर्ड्स क्या है, आर एम टी, यानी आरएनए पॉलीमरेज वन जो है आर आरएनए बनाएगा, आरएनए पॉलीमरेज टू एमआरएनए बनाएगा, आरएनए पॉलीमरेज थ्री टीआरएनए बनाएगा। तो आरएनए पॉलीमरेज वन जो है क्या बनाएगा, आरआरएनए। आरएनए पॉलीमरेज टू क्या बनाएगा आपका, एचएनआरएनए या फिर एमआरएनए, यही तो एमआरएनए में कन्वर्ट होता है। एंड आपका आरएनए पॉलीमरेज थ्री क्या बनाएगा, टीआरएनए बनाएगा, जिसे सॉल्युबल आरएनए या एसआरएनए भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये ट्रिक याद करो।
तीन अल्फाबेट्स की, एंड आपका इतना बड़ा आर्टिकल जो है ये खत्म हो जाएगा। ठीक है, अब आपको पता है कि तीन प्रकार के आरएनए होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, तीनों के तीनों प्रोटीन बनाने के लिए इंपॉर्टेंट है। एमआरएनए, क्योंकि एमआरएनए के ऊपर तो आके राइबोसोम बैठेगा, तो एमआरएनए तो टेम्पलेट का काम कर ही रहा है प्रोटीन बनाने के लिए। टीआरएनए अमीनो एसिड्स को ले लेकर आएगा और उन्हें जोड़ेगा, और आरआरएनए, भाई राइबोसोम बना ही आरआरएनए का है, ये तो स्ट्रक्चरल मॉलिक्यूल है, तो ये तो काम आपका आना ही आना है। अब आपने क्या कर लिया, अब आपने ट्रांसक्रिप्शन कर ली। अब आपको क्या करना है, ये जो मॉलिक्यूल्स आपको मिले हैं इसको आपको किसमें कन्वर्ट करना है, प्रोटीन में कन्वर्ट करना है। तो यहां पे आप देखो जेनेटिक कोड करके एक चीज आती है। जेनेटिक कोड क्या है, अगर आपको आरएनए को प्रोटीन में कन्वर्ट करना है तो आपको यह पता लगना चाहिए कि आरएनए कहना क्या चाह रहा है। समझ लो ये मेरा आरएनए का स्टैंड है, इसके ऊपर राइबोसोम बैठा हुआ है, राइबोसोम पर मैं आपको दिखा नहीं रहा। यहां पर क्या है, एक पर्टिकुलर सीक्वेंस लिखा हुआ है A U G G U C C A A A C C. अब मुझे क्या पता लगेगा कि भैया ये कौन सा प्रोटीन बनाने वाली है एमआरएनए। मुझे कैसे पता लगेगा ए यू जी कहां पे आया, ए देख लो, ए और दूसरा यू और तीसरा जी, यहां पर आया ए यू जी, है ना, यहां पर आया ए यू जी, ए यू जी मतलब मिथायोनिन आ गया, ठीक है। यहां पर क्या आ गया, मिथायोनिन आ गया। मिथायोनिन के बाद मैंने बॉन्ड लगा दिया, दूसरा क्या बचा भैया आपका जी you see. मैंने क्या देखा यहां पर जी, यहां पर यू और यहां से सी आया, क्या आया, जी you see, valine आ गया। तो यहां पर दूसरा आपका अमीनो एसिड क्या आ गया, वेलाइन, टीआरएनए पकड़ पकड़ कर लाता जा रहा है। तीसरा क्या है, C A A, C A A, C A A G L N, glutamine आ गया, यानी ग्लूटामीन आ गया। और चौथा क्या आ गया, ए सी सी, आपका यहां पर ए सी और सी, ए सी सी आपका थ्रियोनिन आ गया, यहां पर आपका थ्रियोनिन आ गया, एंड सो ऑन। जैसा जैसा मेरा आरएनए है वैसे वैसे मैं इसको पढ़ता जाऊंगा with the help of ribosome, और मैं टीआरएनए को सिग्नल देता जाऊंगा, भैया जो जो मैं बोल रहा हूं वो लेके आ जा भाई फटाफट, दिक्कत मत कर। और जैसा जैसा मेरा आरएनए मुझे कोड करके बताता जाएगा वैसे वैसे मैं प्रोटीन सीक्वेंसिंग बना लूंगा। कैसे बना लूंगा, ये मेरे टीआरएनए का स्ट्रक्चर है। टीआरएनए क्या करता है, टीआरएनए आता है पहले एमआरएनए के सीक्वेंस को पढ़ता है, एमआरएनए के सीक्वेंस को पढ़ता है और बोलता है भैया अच्छा एजीयू लिखा हुआ है, एजीयू का कॉम्प्लीमेंट्री क्या हुआ, यूसीए, है ना। तो एजीयू क्या लेके आता है, एजीयू क्या लेके आता है बताओ, यहां पर ए जी यू, एजीयू क्या लेके आता है आपका, सेरीन लेकर आता है। एजीयू क्या लेकर आता है आपका, सेरीन लेकर आता है। अगर यहां पर एजीयू लिखा हुआ है, ये सेरीन लेकर आया, बिल्कुल लेकर के आया, ठीक है। यहां पर क्या लिखा हुआ है, यूएसी लिखा हुआ है, यूएसी लिखा हुआ है तो क्या लेकर आया भैया, यूएसी लिखा हुआ है तो क्या लेकर आया, यूएसी लिखा हुआ तो क्या लेकर आया, टायरोसिन लेकर आया। क्या लेकर आया, टायरोसिन, बिल्कुल लेकर के आया।
यानी टीआरएनए के पास एक लूप है जिसे हम कहते हैं एंटीकोडॉन लूप। ये कोडॉन को पढ़ती है और उसी हिसाब से भाग करके अमीनो एसिड ले आती है और इस एमआरएनए के ऊपर क्या करती है, अटैच करती चली जाती है। जैसे ये वाला जो है सीयूसी, इसका एलेनिन रहा हुआ होगा कोड, देन यूयूजी का सेरीन रहा होगा, then glycine, leucine, serine, tyrosine and glycine, और इस हिसाब से मेरा पूरा प्रोटीन जो है तैयार होता जाएगा। यहां से नया टीआरएनए लेकर के आता है अमीनो एसिड को, पूरी की पूरी चेन उसके ऊपर शिफ्ट हो जाती है, यानी नया वाला बंदा है, सबसे नया है, पूरी चेन इस पे शिफ्ट हो जाएगी। तो ये वाला टीआरएनए खाली, देखो ये वाली पूरी की पूरी जो ब्लू चेन है वो इस पे शिफ्ट हो गई, दिखाया रखा है, ठीक है। तो सारी की सारी चेन यहां पर आ गई, ये वाला टीआरएनए खाली, ये वाला आगे भाग जाएगा अगला अमीनो एसिड लाने के लिए, ये वाला इनकॉर्पोरेट हो जाएगा। फिर ये वाली टीआरएनए चेन यहां पे शिफ्ट हो जाएगी, नया वाला जो लेकर आएगा एक अमीनो एसिड उसके ऊपर पूरी चेन शिफ्ट, पुराना टीआरएनए फिर से बाहर, ठीक है। तो इसे क्या बोलते हैं, एक्सेप्टर साइट, ए साइट, इसे कहते हैं टी साइट जहां पर ट्रांसफर होता है चीजों का, and E site exit site जहां पे आपका टीआरएनए बाहर भगा दिया जाता है। ये तीनों चीजें आपकी ट्रांसलेशन में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जेनेटिक कोड जो है इसको आप कैसे पढ़ोगे, देखो जेनेटिक कोड जो है इसको कैसे पढ़ोगे और क्यों जरूरत है इसकी। भाई डीएनए और आरएनए की तो एक एक भाषा है, जेनेटिक कोड उसके लिए जरूरी नहीं है, न्यूक्लियोटाइड की भाषा है दोनों की, बट यहां अमीनो एसिड की भाषा चल रही है तो कोई कॉम्प्लीमेंटेरिटी नहीं है आपकी आरएनए और प्रोटीन के बीच में, इसीलिए हमें जेनेटिक कोड्स की जरूरत पड़ी। तो जॉर्ज गैमो साहब ने बोला कितने जेनेटिक कोड होने चाहिए भाई, आपके चार जो है नाइट्रोजनस बेसिस है आरएनए में, ए यू जी सी। अगर सिर्फ एक एक के कॉम्बिनेशन में इन्हें रखें, that is A U G and C, तो सिर्फ चार आपके क्या बने, जेनेटिक कोड बने। 20 अमीनो एसिड के लिए चार तो काफी है नहीं। सिमिलरली अगर आप इन्हें दो दो के फॉर्मेट में लगाएं, जैसे ए और टी को साथ में कर दिया, टी और सी को साथ में कर दिया, सी और जी को साथ में कर दिया, सी और ए को साथ में कर दिया एंड सो ऑन, तो four into two that is सोलह आपके कोडॉन बने, लेकिन फिर भी काम नहीं आए। तो जॉर्ज गैमो साहब ने कहा कि भैया ये ट्रिपलेट बनेंगे, ये ट्रिपलेट बनेंगे, और ट्रिपलेट जब बनेंगे तो भैया 64 कोडॉन आपके बनेंगे। 64 कोडॉन में से 61 आपके एक्चुअल कोड करते हैं for different amino acid, and 3 जो है ये आपके स्टॉप कोडॉन होते हैं। <coughs> ये तीन जब आ जाते हैं स्टॉप कोडॉन तो प्रोसेस खत्म हो जाती है, प्रोसेस आपकी हॉल्ट हो जाती है। तो हर गोविंद खुराना साहब के पास एक ऐसा मेथड था जिससे आरएनए अपनी मर्जी के कॉम्बिनेशंस के तैयार किए जा सकते थे इन द लैब, और मार्शल नीरनबर्ग के पास एक सेल फ्री सिस्टम था, यानी बिना लिविंग सिस्टम को यूज किए ये क्या बना सकते थे, इस आरएनए से प्रोटीन तैयार करवा सकते थे।
ठीक है, एक एंजाइम था सेवेरो ओकोआ एंजाइम, जिसे कहा जाता था पॉलीन्यूक्लियोटाइड फॉस्फोराइलेज। ये क्या कर सकता था? टेम्पलेट इंडिपेंडेंट मैनर में आरएनए तैयार कर सकता था। यानी आपको जिस आरएनए को तैयार करना है, समझ लीजिए मुझे तैयार करना है ए यू जी सी यू ए, ऐसे करके मैं एक सीक्वेंस बताता जा रहा हूं, उसी सीक्वेंस में मेरे को आरएनए तैयार करना है तो मैं कर सकता हूं, मुझे लिविंग सिस्टम की उसके लिए जरूरत नहीं है। सेवेरो ओकोआ एंजाइम यहां पर लगेगा। तो जैसा मैंने आपको बताया, out of 64 amino acids, out of, uh, 64 sorry codon, जो कि ट्रिपलेट है, तीन तीन के फॉर्मेट में आ रहे हैं, 61 जो है ये आपके अमीनो एसिड के लिए कोड करते हैं, तीन जो है आपके स्टॉप कोडॉन है, जिन्हें क्या कहा जाता है, ओपल, अंबर, ओकर। ठीक है, one codon codes for only one amino acid. एक कोडॉन हमेशा एक अमीनो एसिड के लिए कोड करेगा, बट डीजेनरेसी भी इसके अंदर होती है। कुछ अमीनो एसिड आपके मल्टीपल कोडॉन द्वारा भी कोड करे जा सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये आपको पढ़ के ही समझ में आएगी। भाई क्या हो गया, एक सेकेंड, देखो इस चीज को प्रूफ कर लेते हैं, इससे बेटर और कुछ नहीं हो सकता। भाई जीसीयू भी एलेनिन को ही कोड कर रहा है, जीसीसी भी एलेनिन को ही कोड कर रहा है, जीसीए भी एलेनिन को ही कोड कर रहा है, जीसीजी भी एलेनिन को ही कोड कर रहा है। यानी अलग अलग जो कोडॉन्स हैं वो सेम अमीनो एसिड को कोड कर सकते हैं, बट जीएयू सिर्फ एएसपी को ही कोड करेगा, एस्पार्जिन को और एस्पार्टिक एसिड को, और किसी को तो नहीं कर रहा। एजीए जो है ये सिर्फ आर्जिनिन को ही कोड करेगा, मिथाइनिन को तो नहीं कर रहा। ठीक है, तो एक अमीनो एसिड को मल्टीपल कोडॉन कोड कर सकते हैं, बट एक जो कोडॉन है ये सिर्फ एक अमीनो एसिड को ही कोड करता है। सुनने में थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन जब आप देखोगे तो आपको गेम अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा, जब आप किताब में इसको जाकर झांकोगे तब। ठीक है, ये कॉमा लेस होते हैं, इनको डायरेक्टली लिखा जाता है A C G, C A G, G A U and so on. Universal होते हैं, अगर U U U phenyl alanine के लिए कोड कर रहा है बैक्टीरिया में तो मेरे अंदर भी वैसे ही कोड करेगा। एक्सेप्शन होते हैं आपके कुछ प्रोटोजोअन्स एंड माइटोकॉन्ड्रिया के कुछ इंपॉर्टेंट कोड हैं जो कि अलग होते हैं, अदर देन दैट पूरी दुनिया में सबके लिए सेम है। इनिशिएटर कोडॉन होता है एयूजी। जब स्टार्टिंग में आपको एयूजी दिख, दिख जाए इसका मतलब आपकी ट्रांसलेशन प्रोसेस स्टार्ट होने वाली है, अदरवाइज ये मिथाइनिन के लिए कोड करता है, इसे इनिशिएटर कोडॉन कहा जाता है। नॉन ओवरलैपिंग, एक चीज एक बार ही पढ़ी जाएगी। अगर मैं A U G, G A U, G C G लिखता हूं तो मैं ए यू जी को एक बार ही पढ़ूंगा, फिर यू जी जी नहीं पढ़ूंगा। ये यू जी जो है एक बार आ गया ना इस वाले में, तो मैं अगले फ्रेम पे पढ़ूंगा, फिर अगले फ्रेम पे एंड सो ऑन।
<coughs> ठीक है, एंटीकोडॉन आपको पता है टीआरएनए के ऊपर अवेलेबल होगा, जो कि रिस्पेक्टिव अमीनो एसिड्स को पकड़ पकड़ के लेकर के आएगा। अब कई बार क्या होता है म्यूटेशन में, या तो आपकी पॉइंट म्यूटेशन हो सकती है, यानी एक पर्टिकुलर जगह पे एक नाइट्रोजनस बेस की जगह दूसरा बेस आ गया है, जैसे सिकल सेल अनीमिया के अंदर होता है, ग्लूटामिक एसिड की जगह वेलिन आ गया, सिर्फ पॉइंट म्यूटेशन की वजह से उससे इतनी बड़ी बीमारी हो गई। फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन में क्या होता है, फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन में आपका फ्रेम शिफ्ट हो जाता है। जैसे यहां पे मैं लिखता हूं ए यू जी सी यू जी, ये एक पर्टिकुलर आपका कोड था। अब ए यू जी के बीच में मैंने क्या डाल दिया, आपका डाल दिया सी, ये एक एंटर करा दिया मैंने। तो इसके बाद ये जो सी यू जी है ये आगे शिफ्ट हो गया। पहले मैं पढ़ रहा था ए यू जी सी यू जी, अब मैं क्या पढ़ रहा हूं ए यू जी सी सी यू, तो पूरा फ्रेम जो है आगे शिफ्ट हो गया। सिमिलरली अगर मैं बीच से किसी एक को डिलीट करता हूं तो भी फ्रेम आपका शिफ्ट हो जाएगा, राइट। तो अगर मुझे इस फ्रेम शिफ्ट को बचाना है तो मुझे या तो तीन डिलीशंस करनी पड़ेंगी, या तो मैं बीच का तीन नाइट्रोजनस बेसिस को निकाल लूं, जैसे एक अमीनो एसिड पूरा निकल जाए, या मैं तीन नाइट्रोजनस बेसिस को डाल दूं कि पूरा एक अमीनो एसिड बीच में डल जाए। उससे भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है डिपेंडिंग अपॉन वो अमीनो एसिड कौन सा है, ठीक है। लेकिन पूरा जो फ्रेम है वो बच जाएगा, हजारों अमीनो एसिड चेंज होने से बच जाएंगे, राइट। तो अगर मैं एक या दो डालता हूं या एक या दो हटाता हूं तो फ्रेम शिफ्ट आपकी वहां पर हो जाती है। टीआरएनए जो है इसको एसआरएनए यानी सॉल्युबल आरएनए भी कहा जाता है। इसके पास एक एंटीकोडॉन लूप होती है जो आपका समझती है कि आरएनए मुझे क्या लाने को कह रहा है, और अमीनो एसिड एक्सेप्टर आर्म जो है अमीनो एसिड पकड़ पकड़ के लेके आता है। स्टॉप कोडॉन के लिए कोई टीआरएनए हमारे पास नहीं होता। इसकी शेप जो है वो क्लोवर लीफ लाइक है या एल शेप आपका टीआरएनए देखने को मिलता है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, इस टीआरएनए को चार्ज करना है। इसे हम क्या कहते हैं, अमीनो असाइलेशन ऑफ टीआरएनए, यानी टीआरएनए के ऊपर हमने क्या कर दिया, amino acylation, amino acid add कर दिया। तो जब अमीनो एसिड ऐड हो जाएगा तो ये क्या करेगी, आकर के आपके you know जब mRNA small sub unit of ribosome से जुड़ता है तब ये प्रोसेस आपकी स्टार्ट होती है। तो यहां पर टीआरएनए आपका क्या आ जाएगा, लेकर के अमीनो एसिड लेकर के आ जाएगा एक्सेप्टर साइट पर। फिर उसके बाद पी साइट पर चीजें चली जाएंगी एंड उसके बाद आपके टीआरएनए को रिलीज कर दिया जाएगा। तो आरएनए जो है ये एक एंजाइम की तरह भी काम करता है, जैसे 23 एस आरआरएनए जिसे हम राइबोजाइम कहते हैं, है ना। और जब आपको स्टॉप कोडॉन मिल जाए उस टाइम पर आपका रिलीज फैक्टर जो है वो एक्टिवेट हो जाता है एंड आपका प्रोटीन सिंथेसिस के प्रोसेस को क्या कर देता है, हॉल्ट कर देता है।
Now it becomes really important, है ना, क्योंकि translation is a very big process. इसको आराम से समझेंगे, इत्मीनान से समझेंगे। I will make a separate video for that, ठीक है, क्योंकि Mind Map में चीजें थोड़ी सी फास्ट चलती है और मुझे नहीं लगता अगर मैं ट्रांसलेशन आपको बहुत अच्छे से समझाना चाहता हूं तो it could go in a fast way. तो आपको बस अभी ये जानना है कि ट्रांसलेशन इज अ प्रोसेस जहां पर आपका प्रोटीन तैयार होता है। कैसे? जब स्मॉलर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम आकर के बाइंड करती है एमआरएनए से, तो टीआरएनए जो है एक्टिवेट होना स्टार्ट हो जाता है, अमीनो एसिड ला लाकर ज्वाइन करना स्टार्ट कर देता है। अमीनो एसिड सबसे पहले आता है एक्सेप्टर साइट पे, फिर पहुंचता है पेप्टिडाइल ट्रांसफरेज साइट के ऊपर यानी पी साइट के ऊपर, और खाली जो टीआरएनए है जो अमीनो एसिड दे चुका है उसको हम एग्जिट साइट से बाहर भगा देते हैं। नई एक्सेप्टर साइट से नया अमीनो एसिड लेकर नया टीआरएनए आ रहा होता है। एक साइड से अमीनो एसिड आ रहा होता है, बाकी अमीनो एसिड से जुड़ रहा होता है पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू, और खाली टीआरएनए एक साइड से रिमूव हो रहा होता है, इस साइड से आ रहा है, इस साइड से जा रहा है, बीच में प्रोटीन बनता जा रहा है, एक के बाद एक अमीनो एसिड जुड़ते जा रहा है। That's how this process is started. MRNA बताता जा रहा है कि कौन-कौन सा अमीनो एसिड हमको लाना है, तो एक सीक्वेंस में अमीनो एसिड की स्ट्रीक जुड़ती हुई चली जाती है एंड अल्टीमेटली आपका प्रोटीन फॉर्मेशन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है। नाउ अगर आप देखेंगे तो आपका जो प्रोसेस है जीन एक्सप्रेशन का, जीन से प्रोटीन बनने का, यानी डीएनए से आरएनए बनाना और प्रोटीन बनाना, ये रेगुलेट किया जा सकता है यूकैरियोट्स में कई लेवल के ऊपर। जैसे ट्रांसक्रिप्शन लेवल पे जब डीएनए से आरएनए बन रहा है उस टाइम पर इसे रेगुलेट किया जा सकता है। प्रोसेसिंग लेवल पे जब एचएनआरएनए से एमआरएनए बन रहा है तब इसे रेगुलेट किया जा सकता है। यूकैरियोट्स में आपको पता है कि जो आरएनए बना है इसको प्रोटीन बनाने के लिए साइटोप्लाज्म में जाना है तो ट्रांसपोर्ट के दौरान ये रेगुलेट किया जा सकता है, एंड ट्रांसलेशनल लेवल पे जब ये आपका क्या बनाए, प्रोटीन बनाए, उस लेवल पर भी इसे रेगुलेट किया जा सकता है। तो रेगुलेशन देखते हैं इसकी प्रोकैरियोट्स के अंदर क्या होता है। Let's try to understand this very very carefully. ये लैक ऑपरॉन का कंसेप्ट है, ये भी बहुत बड़ा कंसेप्ट है, इसके ऊपर अलग से एक वीडियो बनाऊंगा क्योंकि Mind Map में इसको पढ़ा के मेरे को संतुष्टि नहीं मिलेगी, मुझे नहीं पता तुम्हें संतुष्टि मिलेगी या नहीं, एक बार कमेंट सेक्शन में बता देना। मुझे संतुष्टि नहीं मिलेगी, मैं इस चैप्टर को बहुत डिटेल में पढ़ाता हूं। MOLECULAR BASIS OF INHERITANCE को बिना 8-9 घंटे के मैं तो कंप्लीट नहीं करा सकता और ना मैंने आज तक कभी कराया है। बट अभी since it is a revision module तो उसके लिए थोड़ा बहुत आपको टाइम की कटौती करनी पड़ती है, क्योंकि स्टूडेंट्स की भी यही डिमांड है कि sir at the end of the day we are not able to you know counter a video of 8 hours, which is true, है ना। बट इसको मैं आपको समझा दूंगा, लेकिन एक बार कीड़ा रहेगा भाई दिमाग में, इसको मैं दोबारा से तो पढ़ाऊंगा जरूर और काफी डिटेल में पढ़ाऊंगा। यहां पर क्या होता है आपका, देखो यहां पर एक रिप्रेसर जीन है।
ये आई जो है it's not you know inducer, it's repressor. ये नेगेटिव प्रोटीन बना रहा है, रिप्रेसर प्रोटीन बना रहा है। ये जो रहता है आपका ओ, दैट इज ऑपरेटर, इस पे क्या बाइंड करता है आपका, ये रिप्रेसर बाइंड करता है। एंड ये जो है प्रमोटर, इस पे क्या बाइंड करता है, प्रमोटर पे हमेशा कौन बाइंड करता है, polymerase, P for promoter, P for polymerase. तो ये जो है पूरा का पूरा सिस्टम, इसे हम क्या कहते हैं, लैक ओपेरॉन। लैक ओपेरॉन में तीन स्ट्रक्चरल जीन है जिन्हें हम कहते हैं जेड वाई ए। जेड क्या बनाता है, बीटा गैलेक्टोसिडेज। वाई क्या बनाता है आपका, परमिएज। एंड ए क्या बनाता है आपका, ट्रांस एसिटाइलेज। अब इनका काम क्या है, लैक ओपेरॉन में लैक का क्या मतलब है, लैक्टोज। यानी जब आसपास खाने में लैक्टोज नाम की शुगर पड़ी है तब हमें इस सिस्टम को क्या करना है, एक्टिवेट करना है। अगर ग्लूकोज पड़ी है तो कोई दिक्कत नहीं है, लैक्टोज पड़ी है तो हमको क्या चाहिए, बीटा गैलेक्टोसिडेज। बीटा गैलेक्टोसिडेज क्या करता है, बीटा गैलेक्टोसिडेज क्या करता है, लैक्टोज को तोड़ता है किसमें, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज के अंदर। यानी जब लैक्टोज होगा तो ये एंजाइम एक्टिवेट हो जाना चाहिए जो इसे तोड़े, मेटाबोलाइज करे। परमिएज क्या करता है, इस लैक्टोज को अंदर लाने में हेल्प करता है। परमिएज है तो परमिएबिलिटी बढ़ा रहा है। ट्रांस एसिटाइलेज क्या करता है, एसिटाइल ग्रुप लगा करके एक्टिविटी बढ़ाता है आपकी बीटा गैलेक्टोसिडेज और परमिएज की। यानी तीनों सेम काम कर रहे हैं। आसपास जब लैक्टोज मौजूद है तो उसको पकड़ के मेटाबोलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आसपास अगर लैक्टोज है ही नहीं, इन एब्सेंस ऑफ इंड्यूसर, भाई आसपास अगर लैक्टोज है ही नहीं तो ये तीनों चीजें क्या बननी चाहिए, नहीं बननी चाहिए? ये तीनों चीजें नहीं बननी चाहिए, इट्स वेस्ट ऑफ एनर्जी। तो क्या होगा, ये जो आई जीन है ना, ये जो रिप्रेसर बनाता है, ये जा करके यहां पर रोड के बीच में खड़ा हो जाएगा कि भैया अगर यहां पर आपका पॉलीमरेज आ भी गया तो ये आगे तो जा नहीं पाएगा। अगर आपका आगे नहीं जा पा रहा है वो, तो जेड वाई और ए को आरएनए में कन्वर्ट नहीं कर पाएगा, प्रोटीन में कन्वर्ट नहीं कर पाएगा। सिंपल सी बात है। लेकिन अगर आसपास लैक्टोज मौजूद है तो अब हमें इनको ट्रांसक्राइब कराना है, तो रोड के बीच में पत्थर नहीं पड़ा होना चाहिए, तो इस पत्थर को हम लोग क्या कर देंगे, ब्लॉक कर देंगे। लैक्टोज खुद इसको ब्लॉक कर देता है, यानी ये जो रिप्रेसर है ना, इसका जो प्रोटीन बना है इसके साथ खुद आपका लैक्टोज बाइंड कर जाता है और इसको इनएक्टिवेट कर देता है यहीं पर। तो ये वाले जो है प्रोटीन्स ये यहां पर जाकर बाइंड कर ही नहीं पाए ऑपरेटर पे, तो यहां पर जो आपका पॉलीमरेज बाइंड किया वो जेड वाई और ए तक पहुंच जाता है। इन तीनों के एमआरएनए बनते हैं, इन तीनों के प्रोटीन बनते हैं, और ये तीनों के प्रोटीन जो है किसमें काम कर रहे थे, लैक्टोज के मेटाबॉलिज्म में काम कर रहे थे, तो ये लैक्टोज को तोड़ने में मददगार साबित होते हैं। ठीक है, this is how the system is running when lactose is not present, this is how the system is running when the lactose is present. ठीक है, तो यहां पर देखो भैया, जैकोब और मोनोड नाम के साइंटिस्ट ने ये स्कीम दी थी, इसे लैक ओपेरॉन कहा जाता है। ओपेरॉन मतलब सिंगल आपका प्रमोटर है, सिंगल आपका ऑपरेटर है।
और यहां पर क्या हो रहा है, सिंगल प्रमोटर और ऑपरेटर जो है ये आपका क्या करा रहे हैं, ये आपका मल्टीपल जीन्स को एक साथ रेगुलेट कर रहे हैं, क्योंकि प्रोकैरियोट में आपको पता है दिवाली की लड़ी वाला सिस्टम है, एक जो आपका प्रमोटर है वो कई जीन्स को एक्टिवेट कर सकता है, ठीक है। तो आई जीन जो है ये रिप्रेसर के लिए कोड कर रहा था, ठीक है। अब आपने देखा लैक्टोज की जब प्रेजेंस है तो ये इस रिप्रेस, रिप्रेसर को क्या कर देता है, इनहिबिट कर देता है। और जब लैक्टोज एब्सेंट है तो ये रिप्रेसर जाकर के ऑपरेटर से बाइंड कर जाएगा, ठीक है। तो यहां पर रिप्रेसर का इस्तेमाल किया जाता है रेगुलेशन के लिए, तो इसे नेगेटिव रेगुलेशन कहा जाता है, क्योंकि रिप्रेसर एक नेगेटिव नाम है, ये एक नेगेटिव चीज है, रिप्रेसर दबाने का काम कर रहा है वो। अगर प्रमोटर जो है उससे यहां पर रेगुलेशन हो रही होती तो it would be called as a positive regulation. Human genome project, हम लोगों को यह पता करना है ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में कुछ हमारे गोल्स हैं। 1990 में ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ और 13 साल तक का ये मेगा प्रोजेक्ट था। 2003 में ये कंप्लीट हुआ, उसके बाद भी थोड़ा बहुत काम इस पे चलता रहा। मेजर गोल्स क्या थे कि हमें इतना पता था कि 20 से पच्चीस हजार जीन्स हैं ह्यूमन बॉडी में, हमें ये पता लगाना है कि वो सारे जीन्स क्या करते हैं। 3.3 into ten raise to the power nine जो बेस पेयर्स हैं हमें पता लगाना है कि उनका सीक्वेंस क्या है, उनको हमें डेटा के फॉर्मेट में स्टोर करना है, डेटा एनालाइज करना है आगे फ्यूचर में, और जो भी एथिकल या लीगल या सोशल इश्यूज आ रहे हैं, क्योंकि कोई भी आप प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हो लोग जो है आपको रोकने की कोशिश करते हैं, तो उन सारे इश्यूज को भी रिजॉल्व करने के लिए एक टीम बनाई गई, भाई हमें काम पे ध्यान देने दो और पीछे जो भी भसड़ आ रही है, सारी की सारी जो चीजें आ रही हैं वो आप केटर करो, ठीक है। तो एलसी को भी उन्होंने टारगेट किया। अब दो चीजें हो सकती हैं, या तो आप सिर्फ एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग को क्या कर लो, सीक्वेंस कर लो, मतलब एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग मतलब समझ लीजिए डीएनए है यूकैरियोट का, यानी ह्यूमन का। अब इसमें कुछ डीएनए का जो पार्ट है वो आपका कोड करता है किसी चीज के लिए, कुछ नहीं करता, कुछ कोड करता है, कुछ नहीं करता। तो एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग में यह बोला गया कि भाई जो जो पार्ट आपका कोड करता है ना चीजों के लिए, सिर्फ उन्हीं को आप क्या करो, सीक्वेंस करो, इससे आपका टाइम बचेगा। और सीक्वेंस एनोटेशन में क्या बोला गया, होल जीनोम सीक्वेंसिंग में क्या बोला गया, होल जीनोम सीक्वेंसिंग में बोला गया यार छोड़ो, इंट्रॉन को भी मत छोड़ो, आप सब कुछ कर दो सीक्वेंस, देखी जाएगी भाई, सारा का सारा आप सीक्वेंस कर दो। आप बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम और ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम को यूज करके जितने भी ह्यूमन के जीन हैं उनको क्लोन करना स्टार्ट करो, उनकी मल्टीपल कॉपीज बनाओ और उनको सीक्वेंस करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि पूरे जीनोम को आप एक बार में सीक्वेंस कर लो इतनी आपकी हिम्मत नहीं है। आपको हर जीन की मल्टीपल कॉपीज बनानी होगी, उन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में काटना होगा। सेंगर सीक्वेंसिंग जो कि एक बहुत आज के जमाने के हिसाब से प्रिमिटिव टेक्निक है, उस टाइम पे बहुत एडवांस मानी जाती थी, वो 800 से 1000 बेस को ही एक बार में अच्छे तरीके से सीक्वेंस कर पाती थी। तो आपको डीएनए को हजारों लाखों छोटे-छोटे टुकड़ों में काटना है, उनकी कॉपीज बनानी है, उन्हें क्लोन करना है, तब जाके आप उन्हें सीक्वेंस कर पाओगे।
तो ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में हमें क्या पता लगा, 3164.7 मिलियन न्यूक्लियोटाइड है, यानी जिसे हम बोल रहे थे 3.3 into ten raise to the power nine base pair, वो है एक्चुअल में 3.1647 into ten raise to the power nine base pair. ठीक है, एवरेज जीन जो है हमारी बॉडी का उसमें 3000 बेसिस है, लेकिन जो लार्जेस्ट हमारा जीन है वो डायस्ट्रोफिन है, जिसमें अकेले में 24 लाख बेसिस के आसपास है। एवरेज जो है वो काफी कम आता है क्योंकि काफी ऐसे जीन्स हैं जो बहुत छोटे हैं, काफी ऐसे जीन्स हैं जो बहुत बड़े हैं, तो एवरेज आपका 3000 बेसिस के आसपास आता है। लेकिन यहां पर अगर देखेंगे तो डायस्ट्रोफिन में 2.4 मिलियन यानी 24 लाख बेसिस आपके पाए जाते हैं। यहां पर देखने को मिला कि 99% जो आपका न्यूक्लियोटाइड बेस सीक्वेंस है वो सब में सेम है, यानी आप में और मुझ में सिर्फ 0.1% सिमिलैरिटी है, सिर्फ 0.1% डिसिमिलैरिटी है, इतना हम लोग सिमिलर हैं। लेकिन वो अलग-अलग जगह पर डिसिमिलैरिटी होने की वजह से हम लोग बहुत ही ज्यादा अलग दिखाई देते हैं और इसीलिए दुनिया में हर कोई डिफरेंट है, है ना। 50% जो जीन है इनके फंक्शन आज तक डिस्कवर नहीं हुए हैं, सिर्फ 2% जीनोम जो है यही प्रोटीन बनाता है, 98% तो आपके रिपीटेटिव सीक्वेंस है जिनका कोई काम आज तक हमें नहीं पता लगा है। तो रिपीटेटिव सीक्वेंसेस बहुत ज्यादा है। क्रोमोसोम 1 में सबसे ज्यादा नंबर ऑफ जीन है, लगभग 3000 जीन्स के आसपास, 2968 जीन्स, जबकि वाई क्रोमोसोम जो है मेल का जो सबसे छोटा है इसमें सिर्फ 231 जीन्स मौजूद है। अराउंड 14 लाख ऐसी लोकेशंस हैं जहां पर सिंगल बेस डीएनए डिफरेंस है, जिन्हें स्निप कहा जाता है, सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म। यानी आपकी बॉडी में अगर ये है A U G, A U G, A U G, A U G, तो मेरी बॉडी में ये हो सकता है, अच्छा ए यू जी क्या लिख रहा हूं भाई, आर एन ए बना दिया, sorry, A T G, A T G, A T G, A T G, तो मेरी बॉडी में क्या हो सकता है, A A G, A A G, A A G, A A G. यहां पर सिर्फ सिंगल न्यूक्लियोटाइड डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है और मिलियंस ऑफ प्लेसेस पे सिर्फ ये सिंगल न्यूक्लियोटाइड ही डिफरेंस होगा। जो एक दूसरे से ज्यादा सिमिलर ऑर्गेनिजम्स होंगे उनमें ये काफी कॉमनली देखने को मिलते हैं और सेम पोजीशंस के आसपास देखने को मिलते हैं। कुछ जो डिसिमिलर ऑर्गेनिजम्स हैं जिनकी लीनिएज डिफरेंट है उनमें अलग-अलग प्लेसेस पर ये चेंजेस देखने को मिलते हैं और इसी चीज को हम लोग एक्सप्लॉइट करते हैं in the process of DNA fingerprinting. अगर दो लोगों में विवाद चल रहा है, एक लड़का है जिसको शक है कि पड़ोसी उसका बाप है और पड़ोसी के पास बहुत सारा माल है, तो वो पड़ोसी पर केस कर देता है कि तुम ही मेरे पापा हो, ठीक है। तो ये जो बच्चा है इसने केस कर दिया है पड़ोसी पर और यहां पर इसके सगे फादर साहब हैं। तो अब क्या किया जाएगा भैया, इनका जो जीनोम है मैच किया जाएगा और देखा जाएगा किसमें कितनी परसेंटेज सिमिलैरिटी है। ये जो आपके you know polymorphism देखने को जो मिल रहा है, हाई डिग्री ऑफ पॉलीमॉर्फिज्म, ये कितनी पोजीशन पर आपकी सेम है। तो यहां पर जब इन दोनों को एनालाइज किया गया तो percentage similarity was very high, और इन दोनों को जब एनालाइज किया गया then percent similarity is very low, यानी बच्चा जो है इस केस को जीत जाएगा, है ना। तो पैटर्निटी टेस्ट को साबित करने के लिए, क्रिमिनल्स को पकड़ने के लिए कि वारदात की जगह से जो खून का धब्बा मिला था वो मोहनलाल का था, सोहनलाल का नहीं, ये पता लगाने के लिए, डाइवर्सिटी डिटर्मिनेशन के लिए, जेनेटिक डाइवर्सिटी के लिए, ये सब तो बहुत अलग चीज़ है। इसके लिए हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का इस्तेमाल करते हैं। एक ऑर्गेनिज्म है, उसके किसी भी सैंपल से उसका डीएनए लो, उसके टुकड़े टुकड़े करो, उसको जेल पे दौड़ाओ, जो कि आपने बायोटेक में सीखा होगा, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में नहीं सीखा तो मुझे बता देना, I will be teaching you agarose gel electrophoresis. Southern blotting करो, यानी ये जो डीएनए के टुकड़े हैं इन्हें एक नाइट्रोसेल्यूलोज या नाइलॉन की मेम्ब्रेन के ऊपर ले जाओ, फिर उसके ऊपर प्रोब लगाओ और देखो कितनी सिमिलैरिटी आ रही है ऑटो रेडियोग्राफी में, और आपको पता लग जाएगा कि दो ऑर्गेनिजम्स का डीएनए कितना सिमिलर है। एक एनालिसिस यहां पर देखो, अगर समझ में नहीं आया तो यहां पर देखो, पैटर्नल क्रोमोसोम, मैटरनल क्रोमोसोम, पापा का क्रोमोसोम, मम्मी का क्रोमोसोम, है ना। यहां पर इंडिविजुअल ए, इंडिविजुअल बी, और इनकी जो है जांच करनी है क्राइम सीन पर पाए गए खून के धब्बे से। दो लोगों पर शक है, इन दोनों में से एक जो है कातिल है। दोनों ने मना कर दिया है कि उस दिन हम इस फलाने होटल के बाहर नहीं गए थे, लेकिन उस फलाने होटल के बाहर एक खून का धब्बा मिला है, यानी कि अगर वो खून का धब्बा इन दोनों में से एक का होता है तो ये झूठ बोल रहे हैं, यानी इनके कातिल होने के चांसेस पूरे पूरे हैं। तो हम क्या करते हैं, इनके भी ब्लड के सैंपल्स लेते हैं। एक ब्लड का सैंपल हमें वारदात की साइड से मिला ही है, इन तीनों को क्या कर लेते हैं हम लोग कॉमनली एनालाइज कर लेते हैं। तो अगर आप यहां पर देखोगे क्रोमोसोम नंबर सेवन को, तो यहां पर एक बैंड आपका यहां बना, एक बैंड आपका यहां बना। अगर आप देखेंगे इंडिविजुअल ए को, है ना, तो यहां पर कोई बैंड नहीं बना, यानी इसकी सिमिलैरिटी उतनी नहीं निकली, दूसरे वाले का सेम बैंड हमें मिल गया। फिर देन येलो वाले क्रोमोसोम का बैंड आपको यहां पर देखने को मिला, इस वाले के दोनों अलग अलग पोजीशन पे हैं, इस वाले के दोनों आपके लगभग सेम पोजीशन पे हैं। ब्लू वाला जो है वो यहां पर एक देखने को मिला, यहां पर भी एक देखने को मिल गया, यहां पर भी एक देखने को मिल गया। ये सब में सिमिलर क्यों है? क्योंकि कुछ सिमिलैरिटीज देखने को मिल सकती हैं, बाय कोइंसिडेंस भी हो सकता है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। दूसरा यहां पर बैंड है, यहां पर भी सेम जगह पर मिला, यानी ये जो है बी, ये आपका क्या है, कातिल है।
ये आपका कातिल है, इसकी हर जगह क्या हो गई, मैच हो गई। This is how DNA fingerprinting is been utilized. So this was one of the longest mind map that I have created. अगर आपको एफर्ट्स अच्छे लगे, अगर आपको ये वीडियो समझ में आई, पसंद आई, कुछ टॉपिक्स यार मैं खुद मानता हूं कि जिसमें मुझे बहुत डिटेल की ज़रूरत है आपको समझाने के लिए, और वो डिटेल्ड वीडियोस बनेंगी। पहला आपका लैक ओपरॉन, दूसरा आपका ट्रांसलेशन, तीसरा आपका बनना चाहिए मेरे दोस्त डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। इन तीनों में तो आपकी हायर डिटेल चाहिए ही चाहिए, इसके अलावा तो काम नहीं चलेगा, जो कि बनेगी भी, है ना। But this video is good for revision point of view. अगर आपने एक बार भी एनसीईआरटी पढ़ रखी है तो आपको ये सारी बातें समझ में आ जाएंगी बहुत प्यार से, है ना। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीपू भाई OP in the comment section please, Vipu sir OP, जो भी आप बोलना चाहते हैं, अच्छा लगता है देख के बहुत। एंड हम लोग मिलेंगे एक बहुत नई सीरीज के साथ। I am planning something new, planning something exciting for you guys, so please make sure to stay connected, please make sure to keep loving the efforts. Thank you so much, bye bye, जय हिंद। मिलता हूं अगले सेशन में एक धमाकेदार वीडियो के साथ। शुक्रिया।